हेलो, नमस्कार, good morning and most welcome to online benchers SSC and railway platform. सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में। तो जितने बच्चे लाइव हैं प्लीज मुझे एक बार जरूर रिमाइंड करें ताकि मैं आज के इस सेशन को स्टार्ट कर सकूं। Kaneez Ayesha, very good morning. Pooja नमस्कार, अश्मिता चौधरी जय Hind and welcome to the class. Harish, D R Mon, then we have Rashmi Sharma, Asha Paul, Antima Yadav, very good morning. Raju Rao, very good morning to all my dear students and welcome to the session, welcome to the class. I want that all of you please do share the session with your friends for this entirely important session for IB ACIO. समय बहुत कम है और पढ़ना बहुत ज्यादा है, लेकिन कोशिश ये करनी है कि इस लास्ट मोमेंट में हम केवल उन सेलेक्टिव चीजों को पिक करें जिससे कि एग्जाम को क्वालिफाई करने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। एक सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मेरे बच्चों ये है कि आपको बता दूं मैं कि जो आईबी का एग्जाम है इसमें आपको एक चीज बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है कि भाई सेशन में, सॉरी जो एग्जामिनेशन है उसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है वो रिपीटेशंस में बहुत आती हैं। कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर का बहुत बड़ा रोल है इस पर्टिकुलर एग्जाम में। तो I wish कि आज का सेशन आपके लिए बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल हो और ये तभी पॉसिबल है जब आप अपने कॉन्टिन्यूटी को मेंटेन करोगे इस पूरे सेशन के साथ। और ऐसा नहीं है कि इसके साथ साथ हम लोग आने वाले क्लास में भी, ठीक है ना, बहुत सारे अच्छे अच्छे सेशंस को लेकर के आ रहे हैं। तो बस मेरी कोशिश ये है बच्चों कि आपको मैं क्लास के अंदर चीजों को मेमोराइज करा करके बाहर भेजूं ताकि हर चीज जो एग्जाम के अंदर पिक की जाएगी वो आपके टिप्स पे होनी चाहिए। Good morning to all, most welcome to the class, most welcome to the session. Tension नहीं लेना है बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये ध्यान रखनी है आपको कि टेंशन को दिमाग से बिल्कुल निकाल दो, ठीक है ना। टेंशन मुक्त रहो और केवल जुड़े रहो ऑनलाइन बेंचर्स के साथ। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आप लोगों के एग्जाम को बिल्कुल क्वालिफाई करा के दूं। बस शर्त केवल इतनी है कि आपको शिद्दत के साथ मेरे साथ जुड़ना पड़ेगा, ठीक है ना। ये वही वाली बात है कि किसी चीज को अगर आप शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात आपको उससे मिलाने की कोशिश करती है, साजिश करती है। तो हम लोग बिल्कुल करेंगे इस चीज को। बस केवल इतनी सी आप लोगों से गुजारिश है, इतनों से आप लोगों की एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज, ठीक है ना, सेशंस को प्रमोट कीजिए, सेशंस को शेयर कीजिए और मेरे साथ पूरे अगले तीन घंटे तक बने रहिए। आपका एक भी क्वेश्चन जो है बेटा बाहर नहीं जाएगा, इस बात की गारंटी है, इस बात की पूरी तरीके से आपको मैं गारंटी दे रहा हूं, ठीक है। तो अगर आप सब लोग रेडी हैं तो क्या शुरू किया जाए आज के सेशन को। अमित सर भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अभी और भी फैकल्टी जुड़ेंगे इस सेशन के साथ। तो एक बार सब लोग अच्छे से शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन को और हम लोग कोशिश करेंगे कि एक एक चीज को क्लास के अंदर आपको मेमोराइज करा के दे, ठीक है ना। Let's begin the session, let's start the session. Are you all ready guys? Let's start the class. सबसे पहले जो हमारे साथ नए सब्सक्राइबर जुड़ रहे हैं वो हमारे ऑनलाइन बेंचर्स के मोबाइल ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए।
और शुरू करते हैं हम लोग आज के इस सेशन को। उससे पहले एक थोड़ा सा रिमाइंडर है कि 100 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जिसमें 240 से ऊपर मार्क्स की गारंटी है, ये आज 10 फरवरी को सुबह 11 बजे से अमित सर लेंगे। तो आप लोग इस सेशन के लिए भी पूरी तरीके से टाइटन योर सीट बेल्ट, ठीक है ना। साथ ही साथ आपको बता दूं मैं कि जो IB ACIO 2020-21 का जो पूरा करंट अफेयर है फरवरी 2020 से जनवरी 2021 के लिए, इसका पार्ट 1 आज शाम 5:30 बजे, ठीक है ना, आपके साथ अवेलेबल होंगे कासिफ अंसारी से, ठीक है ना। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के सबसे पहले क्वेश्चन के साथ। How many policies does the institutional mechanism of federalism accommodate? संघवाद के संस्थागत तंत्र में कितनी नीतियां हैं? पहला ऑप्शन है 3, फिर 2, फिर 4, फिर 1। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे फटाफट चाहिए जितने लोग लाइव हैं। और एक चीज और, जो लोग लाइव हैं सेशन पे प्लीज कमेंट के साथ मुझे रिप्लाई जरूर कीजिएगा, ये आपका बहुत ही ज्यादा टेस्टिंग टाइम है, तो please go for the reply, please go for the answer, please go for the reply everybody, सभी लोग फटाफट। और बेटा अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक भी करते चलो और अपने दोस्तों के बीच इसको शेयर भी करते चलो। आज पूरी तरीके से 100 क्वेश्चंस को याद करके जाना है और मेरी गारंटी है कि इनमें 100 में से कम से कम 40% क्वेश्चंस तो एज इट इज आएंगे, ठीक है ना। इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं। अगर पूछा जाए कि इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म ऑफ फेडरलिज्म में कितने सॉरी टीयर होते हैं, कितने मैकेनिज्म को रखा गया है, तो आप बताओगे 2। ये 2 में क्या क्या है? तो एक तरफ आपका हो जाएगा यूनियन और एक तरफ आपकी क्या हो जाएगी स्टेट। ये दो चीजों को पूछा गया था। केवल क्वेश्चन का लेवल टफ है, बाकी आंसर बहुत आसान है कि संघ और राज्य के बारे में बात की गई थी कि संघ और राज्य दो सबसे इंपॉर्टेंट संघवाद की क्या है, नीतियां हैं, और आपस में एक दूसरे को कोऑपरेट करते हुए हमें देश के एडमिनिस्ट्रेशन को क्या करना है, चलाना है। चलिए अगला सवाल यह है, the narrow zone of contact between the lithosphere, hydrosphere and atmosphere. स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच संपर्क का संकीर्ण क्षेत्र where natural vegetation and wild life exist is called what? जहां प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव मौजूद होते हैं उनको इनमें से क्या कहा जाता है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे। इज इट भूमंडल that is lithos geos, geosphere, is it biosphere या फिर जैव मंडल है ये, इज इट ट्रोपोस्फियर क्षोभ मंडल है ये, या इज इट एग्जॉस्फियर बहिर्मंडल है ये। Please go for the reply quickly and please keep, keep sharing the session with your friends. This is the most important class for you all. Please tell me the answer. यहां पे इंटरेक्शन पूछ रहा है लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर का, जहां पे तीनों का इंटरेक्शन होगा उस पर्टिकुलर पार्ट को हम लोग क्या नाम देते हैं, उसको क्या कहा जाता है, यह सवाल पूछा गया है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ और बिल्कुल ही बिल्कुल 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 क्वेश्चन इसी लेवल के आएंगे, यही तरीका होगा क्वेश्चन पूछने का और यही रीजन होगी क्वेश्चंस के फॉर्मेट्स का। केवल आपको अपना पेशेंस रखना है और बहुत अच्छे से क्वेश्चन को रीड करनी है, ठीक है ना। तो अगर इंटरेक्शन की बात की जा रही है लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर का along with the natural vegetation and wild life, उसको हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, तो उसको कहा जाता है जैव मंडल यानी कि biosphere. Is it clear to you all? एक बार मुझे बताओ, is it clear to you all? देखो जियो का मतलब क्या है, अर्थ से है, ट्रोपोस्फियर यह one of the layers of the atmosphere है और एग्जॉस्फियर भी एटमॉस्फेयर का एक लेयर है। आपको पता है टस्मिथ, ये ध्यान रखना है आपको बच्चों, टस्मिथ। What is टस्मिथ? तो तस्मिथ को आप बताओगे troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere. ये पांच इंपॉर्टेंट लेयर्स हैं हमारे किस चीज के, एटमॉस्फेयर के। और अभी आने वाले टाइम में अभी इस पे क्वेश्चंस और आएंगे, तो please be in touch with us. Next important question ये है कि which economist developed international trade theory in 1817 based on comparative advantage and specialization. किस अर्थशास्त्री ने 1817 में तुलनात्मक लाभ और विशेषज्ञता के आधार पर अंतरराष्ट्रीय व्यापार सिद्धांत को विकसित किया था? यह सवाल पूछा गया है कि इनमें से कौन सा वो अर्थशास्त्री है जिसने 1817 में, ठीक है ना, तुलनात्मक लाभ और विशेषज्ञता के आधार पर अंतरराष्ट्रीय व्यापार सिद्धांत को विकसित किया। Which of the following economist developed the international trade theory in 1817 which is based on the comparative advantage and specialization? Is it Paul Krugman? Is it Milton Friedman? Is it Gary Becker? Or is it David Ricardo? 96 three बच्चे लाइव हैं, make it 100 live. Please go for it and please share the session with your friends. Is it Krugman, Milton Friedman, Gary Becker or is it David Ricardo? Please go for the reply, please go for the answer. Everybody, बिल्कुल जोश नहीं खोलना है। शुरू में थोड़े क्वेश्चंस टफ आएंगे क्योंकि ये कुछ क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर से पिक किए गए हैं, बट इन क्वेश्चंस के रिपीटेशंस होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं एग्जाम्स में, इसलिए मैंने इन क्वेश्चंस को यहां पे पिक किया है। Please go for the reply, please go for the answer. सभी लोग, और जो लोग लाइव हैं बेटा प्लीज रिप्लाई जरूर कीजिए, इंटरेक्शन में रहिए, ठीक है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? David Ricardo. The answer will be David Ricardo. ये इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है आपको। मिल्टन फ्राइडमैन वो इकोनॉमिस्ट है जिसने फिलिप कर्व जो दिया गया था इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट के रिलेशन को, उसको कहीं ना कहीं क्या किया था इन्होंने, खंडित किया था कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपने पढ़ा होगा फिलिप कर्व के बारे में कि एक तरफ जब इन्फ्लेशन बढ़ती है तो उसके साथ साथ जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो क्या है, डिक्रीज करता जाता है। Very good morning to Saumya, welcome to the class and guys please do keep sharing the session with you, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। Who became the Nawab of Bengal after the death of Alivardi Khan in 1756? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बंगाल का नवाब को 1756 में अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद बंगाल का नवाब कौन बना था? Is it Sujan Khan, is it Murshid Quli Khan, is it Sirajuddaula और is it Mir Jafar? Please go for the answer. Come on guys, reply for it. सवाल यह पूछा गया है कि 1756 में अलीवर्दी खान के मरने के पश्चात, ठीक है ना, बंगाल का नवाब कौन था? सुजान खान, मुर्शीद कुली खान, सिराजुद्दौला या फिर Mir Jafar? Please go for the answer. Come on guys, reply to, to this particular question. सभी लोग फटाफट रिप्लाई कीजिए। Go for the answer, go for the reply, each one of you. Nawab of Bengal after the death of Alivardi Khan in 1756. Come on guys, go for it. Reply to me very quickly. हाँ जी, कौन, क्या होगा इसका आंसर? तो आप क्या बताओगे? It's the Siraj ud Daulah. It's the Sirajuddaula. आपको पता है it's the Sirajuddaula who became the Nawab of Bengal after the death of which one you can say Alivardi Khan. और ये जो सिराजुद्दौला है, इसमें आपको ध्यान रखना है कि इन्हीं के साथ एक सबसे इंपॉर्टेंट बैटल लड़ी गई थी, बैटल ऑफ पलासी 1757 में, जिसके बाद पूरी जो हिस्ट्री है इंडिया की वो पूरी तरीके से क्या हो गई थी, चेंज हो गई थी। Exactly. So guys, just maintain this tempo with me and just believe this कि we are going to rock in the IB examination. नमस्कार Digvijay ji, welcome to the class, welcome to the session. ठीक है ना। <laughs> Next important question is that कि which commission was appointed by the central government to examine the issues related to the center state relation. केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित मुद्दों की जांच के लिए केंद्र सरकार ने किस आयोग की नियुक्ति की थी? बहुत आसान सवाल है ये। Thank you, thank you. अरे everybody is with us in the studio right now. Abhishek sir and Neha ma'am, they are waiting outside. तो आप लोग इसी तरीके से जोश जज्बों के साथ सेशन को शेयर करते रहिए and please maintain the tempo of the class. Question is that कि which commission was appointed by the central government to examine the issues related to the center state relation? Is it Sarkaria Commission? Is it Mandal Commission? Is it Nanavati Commission? Or is it the Kothari Commission? Please, please guys answer this question quickly. फटाफट रिप्लाई करो सभी लोग। Come on guys, go for the reply, go for the answer. आपको उस कमीशन का नाम बताना है जो कि केंद्र और राज्य के संबंधों को बेहतर बनाने के लिए रिकमेंड किया गया था। Is it Sarkaria commission, Mandal commission, Nanavati commission या फिर Kothari commission? Please go for the reply, please go for the answer. Come on guys, reply reply to this particular question quickly. सभी लोग फटाफट इसको रिप्लाई करो। क्या होगा इसका आंसर बच्चों, आप क्या बताओगे? रंजीत सिंह सरकारिया कमीशन। और इसी सेंटर स्टेट रिलेशन के ऊपर 2009 में भी एक कमेटी बनाई गई थी जिसका नाम क्या था? तो आप बताओगे मदन मोहन पुंछी कमेटी। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसी सरकारिया कमीशन के रिकमेंडेशन पे कहा गया था, जो सीडीएस में एक क्वेश्चन आया था इस बार, कि किसी भी बिल को अगर भेजा जाए तो उसकी मैक्सिमम पेंडेंसी कितने मंथ के लिए हो सकती है, तो आप बताओगे छह महीने के लिए। जो नानावती कमीशन है ये लाया गया था गुजरात रॉयट्स के ऊपर, बिल्कुल सही कहा आपने, गुजरात रॉयट्स को देखने के लिए नानावती कमीशन लाई गई थी। और ये जो मंडल कमीशन है, बीपी मंडल कमीशन, जो विश्वनाथ प्रताप सिंह जब प्रधानमंत्री थे उनके कार्यकाल में लाया गया, इसी के द्वारा रिजर्वेशन को लाया गया था पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। यह ध्यान रखना है कि देश में रोजगार के लिए जो आरक्षण की नीति लाई गई थी वो किस कमीशन के द्वारा? मंडल कमीशन के द्वारा। How is the जोश guys, please reply to me. कैसा लग रहा है क्लास आप लोगों को, कैसी लग रही है सेशन आप लोगों को? अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसको लाइक जरूर कीजिए और साथ ही साथ दोस्तों के बीच में शेयर भी करते रहिए। लाइक और शेयर होते रहना चाहिए, ठीक है ना। और अभी हम लोग बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को लेकर के आ रहे हैं सेशन के अंदर, ठीक है ना। और मैं बिल्कुल इंटरटेनमेंट करते हुए पढ़ाऊंगा आप लोगों को, ठीक है ना, बिल्कुल टेंशन नहीं लो। अभी बिल्कुल, अभी भाई वैलेंटाइन वीक चल रहा है तो मैं कुछ अच्छे अच्छे शायरी भी लिख के लाया हूं आप लोगों के लिए, जो बीच बीच में आपके सामने पेश किया जाएगा, ठीक है ना। बस केवल आप इसी जोश के साथ बने रहो, इस पूरे वैलेंटाइन वीक को हम लोग यहीं सेलिब्रेट करने वाले हैं। और अगर आपके आईबी के एग्जाम अच्छे चले गए तो this is going to be the best Valentine gift for you all people, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। In which year did King George five assume the crown of India? King George पंचम ने भारत का ताज किस वर्ष ग्रहण किया था? Is it A 1917, is it B 1906, is it C 1923 और इज इट 1911? ये पूछा गया है कि किंग जॉर्ज पंचम ने भारत का जो ताज है वो किस वक्त ग्रहण किया था, किस वर्ष में? 1917 में, 1906 में, 1923 में या फिर 1911 में? Guys come on, maintain the tempo, maintain the energy and maintain the enthusiasm of this class and please keep rocking everybody. मेरी बस एक ही तमन्ना है कि आप लोगों के क्वेश्चंस यहां से अच्छे तरीके से लड़ें और आप लोग अपने आईबी के एग्जाम के दिन हमें याद करो कि भाई ऑनलाइन बेंचर्स ने आपके लिए जो मेहनत की है वो आपके लिए रंग ला रही है, ठीक है ना। क्योंकि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये हमेशा ध्यान में रखना आप लोग, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि इस टाइटल की अगर हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना, तो आप क्या बताओगे? 1911। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने, 1911। और इसी किंग जॉर्ज पंचम के आगमन पर, इनके अराइवल पर एक बहुत बड़ी स्ट्रक्चर क्रिएट की गई थी बंगाल, सॉरी आपका बॉम्बे में, गेटवे ऑफ इंडिया, जिसको डिजाइन किया गया था जॉर्ज विटेट के द्वारा। ये आपने पढ़ा होगा। जॉर्ज विटेट ने किस चीज को, तो आप बताओगे गेटवे ऑफ इंडिया को क्या किया था, आर्किटेक्ट किया था। और इसी 1911 में एक रॉयल दरबार ऑर्गेनाइज की गई थी जिसमें पानी की तरह पैसा बहाया गया था। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने, पानी की तरह पैसा बहाया गया था, जबकि एक तरफ देश में अकाल और सूखा था। और उसी समय में किंग जॉर्ज फाइव जब आया तो उन्होंने बंगाल विभाजन को रद्द करते हुए कैपिटल को कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफर करने की क्या की थी, बात की गई थी। Am I clear to you all? Please reply to me.
क्लियर है ये पॉइंट? किंग जॉर्ज पंचम, King George five assumed the title of crown of India in the year 1911। Clear है? चलिए अगला सवाल यह है कि which river has the tributaries by the name of Dri, Mathun, Talon, Im, Ahi, Imra and Awa. अब देखो, अगर आपको इसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है ना, इसको हम लोग ऑडमैन आउट से कर सकते हैं। पूछा गया है कि इनमें किस नदी की सहायक नदियों के नाम क्या है? द्री है, मथून है, तलोन है, एमे है, अही है, एमरा है और आवा है। Is it Kaveri, is it Dibang, is it Lohit और इज इट गोदावरी? ये पूछा गया है कि इसमें से वो कौन सी रिवर है जिनके ट्रिब्यूटरीज के नाम द्री है, मथून है, तलोन है, ईम है, अही है, एमरा है और साथ ही साथ आबा है। Please go for the answer. ये बहुत आसान सवाल है, ऑडमैन आउट से करो इसको, ऑडमैन आउट से करो। अगर हम लोग बात करते हैं बेटा गोदावरी की, तो गोदावरी में आपने पढ़ा होगा कि बहुत हमारा पूर्णा है, वर्धा है, प्राण, उसके बाद हमारा पेन गंगा है, वेन गंगा है, प्राणहिता है, इंद्रावती है, प्रवरा है, मंजिरा है, ठीक है ना। लोहित खुद ट्रिब्यूटरी किसकी है? ब्रह्मपुत्रा की। और यहां पे आंसर क्या हो जाएगा? इट्स द दिबांग, जो कि ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र की। कावेरी जिसकी लेंथ 806 किलोमीटर है, ये कर्नाटक और तमिलनाडु से जाती है और ये एकमात्र ऐसी पेनिनसुलर रिवर है जो कि पेरिनियल है। अगर ये सवाल पूछा जाए कि प्रायद्वीपीय भारत की, ठीक है ना, प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र जो आप कह सकते हो पेरिनियल रिवर है, सदाबहार नदी कौन सी है, तो आप बताओगे Kaveri. Only perennial river of peninsular India, of peninsular India, प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र सदाबहार नदी क्या हो जाएगी, तो आप क्या बताओगे? Kaveri. Come on guys, we are live at 143, make it 150। आज 200 प्लस जाना चाहिए लाइव यहां पे, और ये तभी संभव है जब आप लोगों की शिद्दत यहां बनी रहेगी और आप लोगों का सहयोग मिलता रहेगा। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आते हैं। In which year was the national food for work programme launched in India? National food for work programme को भारत में कब लागू किया गया था? भारत में national food for work programme किस वर्ष शुरू की गई थी? 2002, 1991, 2004 या फिर 2000? Please go for the reply. ये बताना है national food for programme, national food for work programme Bharat में कब लॉन्च किया गया? ये आपका अगला सवाल है। Please go for the reply. Come on guys, come on, reply to me. बिल्कुल अभी बिल्कुल घबराना नहीं है, एग्जाम के डेट चाहे कितने भी नजदीक हो जाए, ये सारे सेशन जो मैं लेकर के हम लोग आ रहे हैं, इस सेशन में हम लोग, हम लोग इस सेशन के अंदर इजिली एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करने जा रहे हैं। बस केवल आपको शिद्दत के साथ सेशन के साथ चलना है, बस that's it. Maintain the patience and just keep answering the questions with us. इसका क्या आंसर होगा बच्चों, तो आप क्या बताओगे? It was in the year 2004। जितने लोग लाइव हैं सब लोग कम से कम दिबांग रिवर की अगर हम लोग बात करें बेटा तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। दिबांग रिवर कहां पे है? अरुणाचल में। और अरुणाचल में जो देखो ब्रह्मपुत्र का निर्माण असम में होता है। आपको बता दूं मैं, जो ब्रह्मपुत्र है वो सांगपो के नाम से निकलती है चेमयुंगदुंग से, वो चाइना में आती है हवांगो के नाम से, वो अरुणाचल में एंटर करती है कहां से? यंगयप दर्रे से सियांग के नाम से, जिसको हम दिहांग भी कहते हैं। और जब उसमें दिहांग और लोहित मिलती है तब जाकर के आगे जाकर के ये ब्रह्मपुत्र का निर्माण करती है। क्लियर है बच्चों? चलिए अगला point, Lesh Laput is a folk dance of which Indian state? लेश लपूत जो है ये किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? Lesh Laput is the folk dance of which of the following Indian state? Is it A Nagaland, is it B Kerala, is it C Goa और is it D Karnataka? Come on guys, reply the answer quickly. लेश लप, ध्यान रखना कि फोक डांसेस से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, इसको बहुत अच्छे से आप लोगों को ध्यान रखना है। Please go for it, please go for it, please go for this particular answer. Come on guys, go for the reply, go for the reply. ठीक है ना? लेस लपूत किस किस स्टेट का फोक डांस है? नागालैंड, केरला, गोवा या कर्नाटका? हाँ जी बच्चों, एक बार फटाफट आंसर करो सभी लोग। अच्छा, जितने लोग लाइव हैं ना, आप लोग प्लीज आंसर आंसर करते चलिए। इस क्वेश्चन के बाद, दसवें क्वेश्चन के बाद एक शायरी सुनाऊंगा आप लोगों को, अभी फिलहाल बने रहिए आप लोग। इसमें क्या हो जाएगा बेटा, इट्स द नागालैंड. और ध्यान रखना, नागालैंड एक ऐसा स्टेट है जिसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? इंग्लिश। ठीक है ना? यहां की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ये ध्यान रखना है आपको क्या चीज है, तो आप बताओगे English is the official language of which state, you can say Nagaland. और ध्यान रखना है केरला ये एक ऐसा स्टेट है इंडिया में जहां की लिटरेसी सबसे ज्यादा हाईएस्ट है सेंसस 2011 के हिसाब से। और कर्नाटक के बारे में ध्यान रखिएगा, यहां पे एक खास प्रकार का रेशम होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मलबरी सिल्क। ये ध्यान रखिएगा, मलबरी सिल्क एक खास प्रकार का रेशम है जिसका उत्पादन कहां पे मिलता है, कर्नाटक में। और ध्यान रखिएगा, कर्नाटक पूरे इंडिया में सबसे बड़ा उत्पादक है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किस चीज का, तो आप बताएंगे कॉफी का। कोई डाउट यहां तक? गोवा आपको पता है कि एरिया के हिसाब से सबसे छोटी राज्य है, ये सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट है और ये एकमात्र ऐसा स्टेट है इंडिया में जेबल जिसमें केवल दो डिस्ट्रिक्ट हैं, नॉर्थ गोवा और south Goa. Only two district, north north Goa as well as the south Goa. All clear, all done. जितना पॉसिबल होगा मैं आप लोगों को उतना डीपली जानकारी देता चलूंगा ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। आपको पता है कि डिफेंस में एक क्वेश्चन पूछा गया था, अरेबिका, रोबस्टा, लिबेरिका, ये सब किसके वैरायटी हैं, तो आप बताओगे कॉफी के। पूरे वर्ल्ड में सबसे अधिक कॉफी कहां पे? हाँ, एक भी चीज ध्यान रखना है, अनुराग ने अच्छा बात बोला है कि इंडिया एकमात्र ऐसी कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जहां रेशम के सभी चारों वैरायटी जो है उसका क्या होता है, उत्पादन होता है। वर्ल्ड में चाइना सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है सिल्क का, और सेकेंड पे कौन आती है, इंडिया आती है। चलिए अगला सवाल आपका, Which of the following is the outer layer of the earth that is made up of plates which fit together like a jigsaw puzzle? निम्नलिखित में से कौन सी पृथ्वी की बाहरी परत है जो प्लेटों से बनी होती है और जिगसॉ पजल की तरह एक साथ जुड़ी हुई होती है? इज इट मिजोस्फेयर, मध्यमंडल एस्थेनोस्फेयर, इज इट बायोस्फेयर और इज इट लिथोस्फेयर? अब इस क्वेश्चन में ज्यादा उलझना नहीं है आपको। सिंपल जब पूछा गया है कि which of the following is the outer layer of the earth, ये अर्थ के लेयर को पूछ रहा है, they are not asking you about the layer of the atmosphere. ये पूछ रहा है किसके बारे में? Outer layer of the earth के बारे में। अगर ये स्टेटमेंट आपने पकड़ लिया तो इस क्वेश्चन को आंसर करना बिल्कुल भी क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। Which is the outer most layer of the earth? आपको पता है कि सबसे ऊपरी लेयर क्या होती है, क्रस्ट होती है, उसके बाद एस्थेनोस्फीयर होता है, फिर मेंटल, फिर कोर। और आपको ध्यान रखना है क्रस्ट से लेकर के और जो आउटर मेंटल का एरिया है जिसमें अर्थक्वेक और वॉल्केनोज आती हैं, जो जिगसॉ पैटर्न में एक पजल की तरह बना हुआ है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिथोस्फीयर, यानी कि स्थल मंडल। क्लियर है ये पॉइंट? तो अगर ये सवाल पूछा जाए कि लिथोस्फीयर का एक्सटेंशन कहां से कहां तक है, स्थल मंडल का विस्तार कहां से कहां तक है, तो आप बताओगे क्रस्ट से लेकर के और आउटर मेंटल तक। क्रस्ट से लेकर के और कहां तक, तो आप बताओगे आउटर मेंटल तक। क्या फैला हुआ है हमारा, तो आप बताओगे लिथोस्फीयर। ये ध्यान रखना है। 1929 में ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी दी गई थी जिसमें यह कहा गया था कि हमारा पृथ्वी अलग-अलग चट्टानों के टुकड़ों से क्या है, बना हुआ है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। As per the constitution of India, the subject of livestock and animal husbandry is included in which list? Bharat के संविधान के अनुसार पशुधन और पशुपालन का विषय किस सूची में शामिल किया गया है? पशुधन और पशुपालन, पशुधन और पशुपालन, livestock and animal husbandry, इसमें से किस लिस्ट में है? अविशिष्ट सूची, रेसिडुअरी लिस्ट, समवर्ती सूची, कंकरेंट लिस्ट, संघ सूची, यूनियन लिस्ट या राज्य सूची यानी कि state list. Please go for the answer. मैं अभी अर्थ के लिए रिवाइज करवा देता हूं, आप दो मिनट रुक जाओ। पहले इस क्वेश्चन का आंसर करो आप लोग कि भारतीय संविधान के अनुसार जो लाइव स्टॉक और एनिमल हस्बेंड्री है इसको किस सूची में शामिल किया गया। आपको पता है कि तीन तरह के लिस्ट हैं, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट, ठीक है ना। सब में अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है ना। और आपसे ये आपको पता है कि जो directive principles of state policy है, जो हमारे राज्य के नीति निर्देश तत्व है, उसके अंदर बात की गई है किसके बारे में, लाइव स्टॉक और एनिमल हस्बेंड्री के बारे में। ये पता है आप लोगों को। और इसको रखा गया है किस सूची में, तो आप बताओगे राज्य की सूची में। किसमें? राज्य की सूची में। क्लियर है ये पॉइंट? इसको बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अब एक शायरी हो जाए। बिल्कुल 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 मैं सुनाता हूं आपने।
कि मैंने जिससे मोहब्बत का सोचा, ध्यान रखिएगा कि मैंने जिससे मोहब्बत का सोचा वो भी यही चाहता था। सुनो कि जिस मैंने जिससे मोहब्बत का सोचा वो भी यही चाहता था, इश्क में मेरे तुक्के नहीं लग रहे थे तो क्या लग रहा था, ठीक है ना। तो भाई वैलेंटाइन वीक में इस तरह की शायरी जरूरी है ताकि आपका मनोबल जो है वो क्या हो, बढ़ा हुआ रहे। एक बार शेयर कर दो बच्चों सेशन को सब लोगों के साथ, please share the session with everyone. ये तो आप बताओगे ना वो कौन है। <laughs> ठीक है, तो मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा था कि भाई तुक्का लगना सब जगह जरूरी है, चाहे वो एग्जाम का पेपर हो चाहे वो आपकी आशिकी हो, ठीक है ना। शिद्दत दोनों ही जगह उतनी ही जरूरी है, तभी आप अपने मंजिल तक आसानी से क्या कर सकते हो, पहुंच सकते हो। ठीक है बेटा, चलिए, which of the following Indian cities is included in the list of UNESCO World Heritage Site? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शहर यूनेस्को विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल है। Which of the following Indian cities is included in the list of UNESCO World Heritage Site? Is it A Srinagar, is it B Hyderabad, is it C Murshidabad और इज इट डी अहमदाबाद? ये बताना है कौन सा शहर इंक्लूड किया गया है यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के लिस्ट में। This is the question for you. Srinagar, Hyderabad, Murshidabad या फिर Ahmedabad. Come on guys, go for the answer. जितने लोग लाइव हैं फटाफट आप लोग लाइक और शेयर ठोकते रहो बच्चों फटाफट, ठीक है ना। Please go for the reply. क्या बताओगे आप लोग यहां पे? उस शहर का नाम बताना है जो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में सम्मिलित किया गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपको? अहमदाबाद। और अहमदाबाद को हम लोग एक नाम से जानते हैं, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया। ये ध्यान रखना है आपको। अगर ये पूछा जाए कि मैनचेस्टर ऑफ इंडिया क्या है तो आप क्या बताओगे? इट्स द अहमदाबाद. अपने कॉटन टेक्सटाइल के लिए ये सबसे ज्यादा क्या है, फेमस है। क्लियर है ये point? Please go for the reply. चलिए अगले सवाल पे आते हैं हम लोग। In which of the following state is Me Dam Me Phi the festival of ancestors which is whose worship is celebrated? निम्नलिखित में से किस राज्य में मी डैम मीफी, मी डैम मीफी पूर्वजों की पूजा करने का त्योहार मनाया जाता है? पूर्वजों के पूजा करने का त्योहार मी डैम मीफी कौन से स्टेट में सेलिब्रेट की जाती है? मी डैम मीफी जो फेस्टिवल है जिसमें कि हम एंसेस्टर को वर्शिप करते हैं, ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? इस सवाल को पूछा गया है, उस सवाल को पूछा गया है। Please tell me about this particular thing. Is it A Madhya Pradesh, is it B Assam, is it C Orissa और is it D Chhattisgarh? Please go for the answer. Charge, charger, charger. Madhya Pradesh, Assam, Orissa या छत्तीसगढ़? इस सवाल का जवाब दो आप लोग। क्या बताओगे इसके अंदर क्या होगा आंसर? हाँ जी, Anshu Kumari hello and welcome to the class बेटा, welcome to the session. 200 plus live चाहिए मुझे एक बार, सब लोग शेयर करो सेशन को फटाफट। इसका आंसर क्या हो जाएगा? It's the Assam. बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, मी डैम मीफी जो है एक त्योहार है, ठीक है ना, जो पूर्वजों के याद में, जैसे कि आप ध्यान रखोगे मुहर्रम, मुहर्रम भी एक त्योहार है इस्लाम में, जो कि अली के बेटे, अली के बेटे की जब डेथ हुई थी बैटल ऑफ करबला में हुसैन की, तो उनको, उनके डेथ को कमेमोरेट करने के लिए मुहर्रम मनाया जाता है। उसी प्रकार असम जैसे राज्य में ये जो मी डैम मीफी है, ये त्योहार पूर्वजों को पूजा करने के लिए मनाया जाता है, ठीक है ना। क्या बात है। नहीं अमनप्रीत, अब मैं ऑनलाइन बेंचर्स पे हूं और आप लोगों को इस चैनल को पूरे सपोर्ट से करना है, और मैं यहां पे इसलिए हूं कि मैं बेहतर से बेहतर एजुकेशन को आप लोगों तक लेके आ सकूं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है बेटा, what kind of relationship exists between income and demand in case of normal good? सामान्य वस्तुओं के मामले में आय और मांग के बीच में किस तरह का संबंध होता है, ठीक है ना। Please tell me this particular question. इसका आंसर, ये इकोनॉमिक का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि किस तरह का रिलेशन एग्जिस्ट करता है इनकम और डिमांड के बीच में in case of normal good, सामान्य वस्तु के संदर्भ में, ठीक है ना, आमदनी और मांग के बीच में क्या संबंध है। There is no impact of income on demand, मतलब मांग पर आय का कोई प्रभाव नहीं होता। There is a direct relationship, प्रत्यक्ष संबंध होते हैं। इनवर्स रिलेशनशिप, विपरीत संबंध होते हैं। Sometimes there is a direct and sometimes there is a inverse relationship. क्या होना चाहिए आंसर कि कभी डायरेक्ट रिलेशनशिप होगा और कभी आप ध्यान रखना कि यहां पे इनवर्स रिलेशनशिप होगा। इसका आंसर क्या होना चाहिए ये बताइए। नॉर्मल गुड्स के केस में, नॉर्मल गुड्स के केस में देखो डायरेक्ट का मतलब ये हुआ कि अगर प्राइस बढ़ रही, सॉरी अगर इनकम बढ़ रही है तो साथ ही साथ आपका क्या है, डिमांड भी बढ़ेगा। ये कहने का मतलब ये, अगर इनवर्स है तो इसका मतलब यह है कि इनकम और डिमांड जो है ये क्या हो जाएंगी, इनवर्सली हो जाएंगी, इनवर्स हो जाएंगी, ठीक है ना। तो इसको ध्यान रखना भाई। 175 लोग लाइव हैं, make it 200। Please go and share the session with each one of you. अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है बेटा तो please keep pressing the like button and please do share the session with your friends. तो यहां पूछा गया है कि इनकम के साथ क्या संबंध होता है। आपको बता दूं मैं कि एक होती है इंफीरियर गुड्स। इंफीरियर गुड्स कहते हैं किसको, जिसमें आमदनी के बढ़ते ही जिसकी मांग घट जाए, यानी कि इनकम पे जो गुड्स डिपेंड होती है वो क्या होता है, इंफीरियर। प्राइस और डिमांड दोनों प्रोपोर्शनल होगा गिफेन और वेबलेन गुड्स के संदर्भ में, ठीक है ना। अगर हम नॉर्मल गुड्स की बात करें जिसको हम लोग रोजमर्रे की जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं, तो उस केस में क्या हो जाएगा, उस केस में होगा कि कभी-कभी संबंध डायरेक्ट होगा और कभी-कभी ये संबंध क्या हो जाता है, इनवर्स हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, it's the D option. It's not directly, it's always क्या हो जाएगा, इनवर्सली हो जाएगा, सॉरी ये डिपेंड करेगा सिचुएशन पे कि हम लोग जो जो गुड्स यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, उसको किस तरीके से किया जाए। आई बात समझ में? हाँ, गिफेन गुड्स और वेवलेंथ गुड्स में प्राइस और डिमांड दोनों क्या हो जाएंगी, इनवर्सली हो जाएंगी। Thank you so much Shubham Rathore, thank you for this love, thank you for this belief and thank you for this respect. चलिए, which governor general of India in 1772 introduced two courts in each district, a criminal court फौजदारी अदालत and a civil court दीवानी अदालत? भारत के किस गवर्नर जनरल ने 1772 में प्रत्येक जिले में दो अदालतें प्रस्तावित की, एक आपराधिक अदालत जिसका नाम रखा गया फौजदारी अदालत और एक सिविल कोर्ट जिसका नाम रखा गया दीवानी अदालत। तो फौजदारी और दीवानी अदालत हर डिस्ट्रिक्ट में जो स्टैब्लिश की गई वो किस गवर्नर जनरल का रिकमेंडेशन था, यह सवाल आपसे पूछा गया है। Is it A Robert Clive, is it B Richard Wellesley, is it C Warren Hastings और is it D Lord Dalhousie? Come on guys, go for the reply. वो कौन सा गवर्नर जनरल है, वो कौन सा गवर्नर जनरल है, ठीक है ना, जिसने 1772 में क्रिमिनल और क्या कह सकते हैं सिविल कोर्ट दोनों को इंट्रोड्यूस करने की बात की थी डिस्ट्रिक्ट लेवल में, ताकि हम जुडिशरी को इंडिया के कण-कण तक पहुंचा सके। वो कौन सा गवर्नर जनरल था बेटा? Robert Clive, Richard Wellesley, Warren Hastings या फिर लॉर्ड डलहौजी? क्या बात है Ranju ji, thank you for this love, thank you for this support and thank you for this belief in us and believe in the online benchers. Just keep rocking you guys. मेरी बस यही तमन्ना है कि आप लोग अपने ऊंचाइयों के उस बुलंद तक पहुंचे और हमारी मेहनत जो हम लोग सुबह से लेकर के रात तक आपके लिए कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं आपको जीवन की उस ऊंचाइयों तक ले जाए, ताकि हम लोगों का नाम जो है वो फक्र से, मैं खुद रोशन हूं और आप मेरे नाम को और रोशन कर सको, ठीक है ना। तो वो चार चांद तब लगेगा जब आप जैसे बच्चे शिद्दत के साथ, ठीक है ना, अपनी मेहनत के साथ अपने मुकाम को हासिल करो, ठीक है ना। यही तमन्ना है और यही दुआ है आप लोगों के लिए। इसका आंसर क्या होगा बच्चों, तो आप क्या बताओगे? Warren Hastings. C is the correct answer. Am I clear to you all? Is this clear to everybody? ठीक है ना, क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? चलिए बीसवें क्वेश्चन के बाद एक शायरी और। Which explorer discovered a sea route to India in 1498? किस खोजकर्ता ने चौदह सौ अंठानवे में भारत के लिए एक समुद्री मार्ग की खोज की थी, ठीक है ना। किस खोजकर्ता ने, which explorer discovered a sea route to India in 1498? Vasco da Gama, Marco Polo, Thomas Coryat या मेगास्थनीज? हाँ जी, रिप्लाई टू मी। और बिल्कुल जोश और जज्बा खोना नहीं है आपको, मेरे साथ अभी पूरे 100 क्वेश्चन तक बने रहने हैं, इससे बाहर कुछ नहीं होगा, बस केवल आप बने रहो। और एक बार बेटा लाइक और शेयर ठोको फटाफट सेशन को। अगर अच्छा लग रहा है सेशन तो प्लीज लाइक कीजिए और साथ में सेशन को शेयर भी कीजिए। चौदह सौ अंठानवे में भारत के लिए एक समुद्री मार्ग की जो खोज है वो इसमें से किसके द्वारा की गई थी? Vasco da Gama, Marco Polo, Thomas Coryat या फिर मेगास्थनीज? Please tell me.
कल के एनटीपीसी शिफ्ट में यह क्वेश्चन आया था, बिल्कुल सही कहा आपने। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Vasco da Gama. And he was from which one? You can say Portuguese था, ये पुर्तगाली था। ये आया था कहां से? तो आप बताओगे पोर्टुगीज से। और इसको welcome किया गया था किसके द्वारा? तो आप बताओगे जैमोरिन्स के द्वारा। कहां पर? तो आप बताओगे मालाबार तट, केरल पे। ये बात पॉइंट क्लियर है आप लोगों को। जैमोरिन्स जो थे वो शासक थे यहां के और उन्हीं के द्वारा इनको क्या किया गया था? Welcome किया गया था। कम ऑन गाइस, 190 लोग लाइव हैं, make it 200। Please go and share the session with everyone. A century is not enough is an autobiography of which of the following personality? A century is not enough is an autobiography of Rahul Dravid, Sachin Tendulkar, Anil Kumble या फिर Sourav Ganguly. Come on, reply to me. सभी लोग फटाफट रिप्लाई करो। A century is not enough ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? ये सवाल पूछा गया है आप लोगों से। बहुत आसान सवाल है ये, अ सेंचुरी, और ये क्वेश्चन मल्टीपल एग्जाम्स में आए हैं, इसलिए पूरी आशा है कि इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं बुक्स एंड ऑथर्स पे आपके सामने आते रहेंगे। A century is not enough, बिल्कुल सही कहा शिवांगी आपने, it's the Dada and none other than Sourav Ganguly, one of the most successful captain in the Indian history undoubtedly, and he is presently the president of the Board of Control for Cricket in India, that is BCCI. आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। चलिए अगला सवाल यह है बेटा कि in which year was the first ever motion to remove a Supreme Court justice was signed by 108 members of the parliament? संसद के 108 सदस्यों द्वारा हस्ता-, हस्ताक्षरित सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस को हटाने के लिए पहला प्रस्ताव किस वर्ष में लाया गया था? यह सवाल है। In which year was the first ever motion to remove a Supreme Court justice was signed by 108 members of the parliament? किस वर्ष 108 संसदीय सदस्यों के द्वारा एक डॉक्यूमेंट पे हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है ना, किसको हटाने के लिए? तो आप बताओगे सुप्रीम कोर्ट के एक जस्टिस को। यह सवाल है। 196 पे आ गए हम लोग, चार लोग पीछे हैं। Make it 200। Please guys go and share the session with everyone. 1996, 1978, 1984 या 1991, किस पर्टिकुलर ईयर में इसको बेसिकली किया गया था? Please guys go for it, please guys go for it, reply to me. सभी लोग रिप्लाई करो इस पर्टिकुलर आंसर को, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को कि किस वर्ष किया गया था ये सेशन को, कौन से ईयर में, ये बताइए। कम ऑन गाइस, तो आप क्या बताओगे? 1991 में। और किसके द्वारा? ये कौन थे? वी रामास्वामी। इनका क्या नाम था? वी रामास्वामी। तो अभी तक वी रामास्वामी, पीडी दिनाकरन, ठीक है ना, और साथ ही साथ सौमित्र सेन, ये तीन लोग ऐसे थे जिनके खिलाफ महाभियोग चलाया गया, लेकिन अभी तक किसी भी सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव नहीं किया गया है। और सबसे पहला इनिशिएटिव कब लिया गया था? तो आप क्या बताओगे? 1991 में। ऑल क्लियर, ऑल डन? हाँ जी बच्चों, एक बार फटाफट सब लोग रिप्लाई करें मुझे। ऑल क्लियर है? चलिए अगला सवाल बेटा यह है, Who is the author of the book The Free Voice on Democracy, Culture and the Nation? Who is the author of the book The Free Voice on Democracy, Culture and the Nation? The Free Voice on Democracy, Culture and the Nation पुस्तक के लेखक कौन है? बरखा दत्त, राहुल कमल, रवीश कुमार या Arnab Goswami? Please go for the reply. इसमें से आपको बताना है कि who is the author of the book The Free Voice on Democracy, Culture and the Nation? On Democracy, Culture and the Nation. Please tell me, Barkha Dutt, Rahul Kamal, Ravish Kumar और is it the Arnab Goswami? Come on guys, go for the reply. सभी लोग यही जज्बा और यही जोश चाहिए बच्चों, जिस शिद्दत से आप मेरे साथ जुड़े हुए हो, अगर इस शिद्दत से आप सारे सेशन में आ गए ना, आईबी पार है इस बार। बस यही शिद्दत चाहिए, लगे रहो आप लोग, सफलता आपके कदम को चूमेगी। It is the C answer, that is the Ravish Kumar, the जिसको कि मैग्सेसे अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया गया है। एनडीटीवी के बहुत बड़े एंकर हैं, आपको पता है, और कुछ ऐसे स्टोरीज को भी उन्होंने लाइफ में कवर किया है जो बिल्कुल अलग रही है भारत के अंदर। चलिए अगला सवाल यह है आपका, which of the following is an international agreement between governments that aims to ensure that international trade in specimens of wild animals and plant does not threaten the survivals? ठीक है ना, निम्नलिखित में से कौन सी सरकारों के बीच एक अंतरराष्ट्रीय समझौता है जिसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करता है कि जंगली जानवरों और पौधों में अंतरराष्ट्रीय व्यापार उनके अस्तित्व को खतरा नहीं है? ब्रिक्स, साइट्स, गेट्स और ओपेक। ब्रिक्स, साइट्स, गेट्स और ओपेक। हाँ जी, please tell me about this फटाफट। निम्नलिखित में से कौन सी सरकारों के बीच में एक अंतरराष्ट्रीय समझौता है जिसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करता है कि जंगली जानवरों और पौधों में अंतरराष्ट्रीय व्यापार उनके अस्तित्व के लिए खतरा नहीं है? Come on, go for the reply. BRICS, CITES, GATS, OPEC. हाँ जी, सभी लोग रिप्लाई करो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को, बहुत आसान सवाल है ये, ठीक है ना। Convention on International Trade in Endangered Species, CITES. This is the Convention on International Trade in Endangered Species. ये क्या हो जाएगा? साइट्स हो जाएगा। ओपेक, ओपेक क्या है? It's an example of cartel system. आपको पता है ये उदाहरण है कार्टल सिस्टम का, जो कि तेरह ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज की क्या है, समूह है। और ब्रिक्स जो है ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का एक रीजनल समूह है। क्लियर है? अगला सवाल, Which article of the Constitution of India states that all authorities, civil and judicial, in the territory of India shall act in aid of the Supreme Court? Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत के क्षेत्र में सभी प्राधिकरण नागरिक और न्यायिक सर्वोच्च न्यायालय की सहायता में काम करेंगे? Each and everything will work in the territory in the aid of the Supreme Court. यह किस आर्टिकल में वर्णित किया गया है? Please go for the answer. Is it 157, is it 137, is it 121 और is it 144? Come on guys, go for it. फटाफट रिप्लाई करो आप इसमें।
कि वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें कहा गया है कि भारत के क्षेत्र में सभी अथॉरिटीज, चाहे वो सिविल हो, जुडिशियल हो, इंडियन टेरिटरी में, वो सुप्रीम कोर्ट के एड में काम करेंगे। यह सवाल पूछा गया है आपसे। क्या बताओगे? आर्टिकल 144। क्या हो जाएगा? आर्टिकल 140। बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा मेरे भाई, पीडीएफ बिल्कुल मिलेगा, ठीक है ना। घर पे भी मन नहीं लग रहा, दफ्तर भी नहीं जा रहा। सुनो इस बात को कि घर पे भी मन नहीं लग रहा और दफ्तर भी नहीं जा रहा, वो कौन सा खौफ है जो तुझे चूमकर भी नहीं जा रहा, ठीक है ना। रात के 3 बजने को है, यार ये कैसा महबूब है, गले भी नहीं लग रहा और घर भी नहीं जा रहा, ठीक है। तो चलिए इसी शिद्दत के साथ मेरे साथ जुड़े रहिए आप लोग इस सेशन में। Which mineral is popularly known as buried sunshine? किस खनिज को बरीड सनशाइन के रूप में जाना जाता है? किस खनिज को बरीड सनशाइन के रूप में जाना जाता है? Which mineral is known as the buried sunshine? Is it coal, bauxite, mica या आयरन? ठीक है ना। <laughs> कुछ लोग बोल रहे हैं सांप, कोयला, बॉक्साइट, माइका या आयरन, अबरख। क्या होगा इसका आंसर? सभी लोग रिप्लाई कीजिए। और अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक होते रहना चाहिए और शेयर होती रहनी चाहिए सेशन। मेक इट 250, 250 वॉचिंग तक लेके जाओ आप लोग, ठीक है ना। बताइए आप लोग ये किस मिनरल को हम लोग कहते हैं बरीड सनशाइन? क्या होगा इसका आंसर? तो आप बताओगे कोयला, इट्स द ए ऑप्शन। अगला सवाल यह है, अली ए लिंगांग, अली ए लिंगांग एक वसंत त्योहार है, is a spring festival associated with with of the following state. Ali ए लिंगांग एक वसंत त्योहार है जो इनमें से किस राज्य से संबंधित है? Is it A Sikkim, is it B Bihar, is it C Assam और is it D Odisha? Please go for it, ठीक है ना। अली लिंगांग ये किस स्टेट से संबंधित एक वसंत त्योहार है? This is associated with which state? ये स्प्रिंग फेस्टिवल भारत के किस राज्य से संबंधित है? सिक्किम, बिहार, असम या Orissa? Please go for the answer. Come on guys, बिल्कुल जोश छोड़ना नहीं है आपको, इसी तरीके से आप बने रहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? It's the Assam. C is the correct answer. Ali ए लिगांग एक स्प्रिंग फेस्टिवल है जो एसोसिएटेड है भारत के किस राज्य से? तो आप बताओगे असम राज्य के साथ। क्लियर है ये पॉइंट? 24वें क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। How many tiers are there in the Panchayati Raj structure? जो पंचायती राज संरचना है उसमें कुल कितने स्तर हैं? 5, 3, 2 या 4? 5, 3, 2 या 4? 5, 3, 2 या 4? Please go for the answer. Come on guys, कितनी टीयर है पंचायती राज सिस्टम में? कितने टीयर हैं पंचायती राज सिस्टम के अंदर? यह सवाल आप लोगों से पूछा गया है। Please go for the answer, please go for the reply. Everybody keep answering this question. How many tiers are there in the Panchayati Raj structure? 5 tiers हैं, 3 टीयर्स हैं, 2 टीयर्स हैं या 4 टीयर्स हैं? इससे आसान कुछ नहीं है भाई, हलवा है हलवा। आप क्या बताओगे? 3 टीयर सिस्टम जिसको रिकमेंड किया गया था किसके द्वारा? तो आप बताओगे बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा। तो जो बलवंत राय मेहता कमेटी का रिकमेंडेशन है उसके द्वारा थ्री टीयर सिस्टम लाया गया। सबसे ऊपर आपका क्या है, तो आप बताओगे जिला परिषद है। इसके बाद आपका क्या हो जाएगा, तो ब्लॉक लेवल पे आपको एक पंचायत समिति बनाई गई है, ठीक है ना। पंचायत समिति का पद सबसे नीचे आपका क्या है, विलेज पंचायत है, ठीक है। इसको आपको ध्यान रखना है, democratically elected local self government के लिए है ये। अगला सवाल, Edwin Lutyens and Herbert Baker are the two important architects credited to have designed the city of which one? Edwin Lutyens और हर्बर्ट बेकर दो ऐसे आर्किटेक्ट हैं जिनके द्वारा किस शहर को डिजाइन करने का श्रेय दिया जाता है? नई दिल्ली, चंडीगढ़, इलाहाबाद या रायपुर। यह बताना है कि एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर के द्वारा इसमें से किस शहर को आर्किटेक्ट किया गया था और किस शहर का यहां पर आप कह सकते हो रचना की गई थी, कौन सा शहर जो है उसको आर्किटेक्ट किया गया था, किसके द्वारा, तो आप बताओगे हर्बर्ट बेकर और एडविन लुटियंस के द्वारा। Come on, reply the answer very quickly and keep sharing the session with your friends. Herbert Baker and Edwin Lutyens ने किस शहर को डिजाइन किया था? He was the architecture of which of the following city? Undoubtedly it's the New Delhi. वहीं पर अगर चंडीगढ़ की हम लोग बात करें तो इसका आर्किटेक्चर जो है वो फ्रेंच आर्किटेक्ट है, वो फ्रेंच आर्किटेक्ट है जिसका नाम क्या था, तो आप बताओगे ली कार्बोजियर। क्या नाम था? ली कार्बोजियर। ली कार्बोजियर ने चंडीगढ़ को, और ध्यान रखना है कि एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर ने किसको, तो नई दिल्ली को, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। Make it 250 guys, make it 250, come on go for the. और चंडीगढ़ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस भी है जिसको हम लोग बोलते हैं रॉक गार्डन, आपने सुना होगा उसके बारे में। चलिए अगला सवाल यह है कि who ruled Mysore under a subsidiary alliance with the British after the defeat of Tipu Sultan at the battle of Seringapatam. Seringapatam के युद्ध में टीपू सुल्तान की हार के बाद अंग्रेजों के साथ सहायक गठबंधन के तहत मैसूर पर किसने शासन किया था? यानी कि after the death of Tipu Sultan जो मैसूर किंगडम है वो किसके द्वारा शासित की गई थी? Is it the Ganga rulers, is it the Kadambas, is it the Pandyans और इज इट द वॉडियार्स? बहुत आसान सवाल है, आपको यह बताना है कि सेरिंगपट्टनम के युद्ध में टीपू सुल्तान के हार के बाद अंग्रेजों के साथ जो सहायक गठबंधन थी, जो सब्सिडरी अलायंस की पॉलिसी है, उसके तहत मैसूर किंगडम के ऊपर किसका शासन था, किसने रूल किया था, यह सवाल पूछा गया है आप सभी लोगों से। गंगा, कदम्बाज, पांड्यांस या वॉडियार्स। हाँ जी, रिप्लाई करो सभी लोग, जोश कम नहीं होना चाहिए बच्चों, मेक इट 250। सभी लोग लाइक और शेयर होते रहना चाहिए बेटे, फटाफट सभी लोग इसको आंसर कीजिए, क्विकली बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए। आप क्या बताओगे? इट्स द वॉडियार राजवंश, D is the correct answer. ठीक है, चलिए, ज्ञानपीठ अवार्ड जो कि हाईएस्ट अवार्ड है लिटरेचर के फील्ड में, one of the India's highest literary award was conceived in which year? Bharat के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कारों में से एक ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष शुरू की गई थी? 1957, 1969, 1961 या 1972? ये बताना है आपको। ज्ञानपीठ अवार्ड जो भारत की एक सबसे सर्वश्रेष्ठ साहित्यिक पुरस्कारों में से एक है, इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ये आपका अगला प्रश्न है आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, और इसका जवाब मुझे आप लोगों से क्विकली चाहिए। Come on, go for the answer. क्या होगा ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में? ज्ञानपीठ क्या बताओगे आप? 1961 में, 1961 में सबसे पहला ज्ञानपीठ को कंसीव किया गया था। और आपको बता दूं कि आशा पूर्णा देवी ये पहली महिला थी जिनको कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से क्या किया गया था, सम्मानित किया गया था। इसमें कैश प्राइज जो है वो दी जाती है कितनी, तो आप क्या बताओगे? What is the, नहीं आपको मैं सारे ऑप्शंस बता रहा हूं इसीलिए ताकि चीजें याद रहें आपको, ठीक है ना। 1961 में लाया गया था। Is that clear to everybody? All clear, all done? चलिए अगले सवाल पे आते हैं हम लोग। Representatives of the Maratha Empire and the British East India Company signed the Treaty of Salbai in which year? बहुत आसान सवाल है कि मराठा साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिनिधियों ने किस वर्ष सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? जो सालबाई की संधि है उस पर हस्ताक्षर किस वर्ष किए गए? 1782, 1782, 1769, 1769, 1771, 1771 या 1758 यानी कि 1758। ये बताओ सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर इनमें से किस वर्ष की गई थी? ट्रीटी ऑफ सालबाई किसके बीच में? मराठा शक्ति और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में कब किया गया था इस संधि पर हस्ताक्षर? यह पूछा गया है आप लोगों से। Please go for the reply. <coughs> Sorry भाई, सॉरी, ये बताओ आप लोग क्या बताओगे आप? 1782, A is the correct answer, 1782. In polar regions like Alaska and northern Canada, a splendid display of colors is seen in the sky, which is that called? Alaska और उत्तरी कनाडा जैसे ध्रुवीय क्षेत्रों में आकाश में रंगों का एक शानदार प्रदर्शन देखा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है? स्टार्स इंट्रिंसिक ल्यूमिनोसिटी, तारों की आंतरिक चमक, स्टार शावर, स्टार शावर हो गया, एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियस या फिर ऑरोरा बोरियालिस। यह सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, come on go for the reply. Alaska और नदर्न कनाडा में एक बहुत ही खूबसूरत रंगों की छटा दिखाई देती है जब कभी भी सोलर विंड्स हमारे अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से जब टकराती है, तो जब भी सोलर विंड अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से टकराएगी तो उस कारण से एक नेचुरल डिस्प्ले ऑफ लाइट होता है, एक प्राकृतिक रंगों की छटा होती है नदर्न और सदर्न हेमिस्फीयर में, पोल, पोलर रीजन्स में, उसको क्या कहा जाता है? तो आपको ध्यान रखना है, उसको हम लोग कहेंगे ऑरोरा बोरियलिस। ये कहां पे होगा? तो आपको ध्यान रखना है नदर्न हेमिस्फीयर में, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में। और वहीं पे आपको एक और चीज ध्यान रखना है, ऑरोरा ऑस्ट्रियालिस, ऑरोरा ऑस्ट्रियालिस, जो कहां पे देखने को मिलती है? तो आप क्या बताएंगे? सदर्न हेमिस्फीयर में, जिसको हम बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध। तो नदर्न हेमिस्फीयर में ऑस्ट्रेलिया ऑरोरा बोरियलिस होगा और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो जाएगी? ऑस्ट्रेलिया ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस। 246 बच्चे आ गए हैं, चार बच्चे कम हैं। एक बार शेयर ठोको सभी लोग फटाफट। I want कि कम से कम 250 लोग आपके साथ, हमारे साथ इस सेशन पे लाइव हों, और वो तभी संभव है बच्चों जब एक बार आप इस सेशन को लाइक करोगे, ठीक है ना। Come on, go and like the session, share the session. The Hemis Tsechu festival, Hemis Tsechu त्योहार जो है commemorates the birth anniversary of which of the following, ठीक है ना। आपको बताना है कि हेमिस सोचू त्योहार जो है, जो हेमिस सोचू त्योहार है, इनमें से किसकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? आदि गुरु शंकराचार्य, गुरु पद्म संभव, दलाई लामा या फिर गौतम बुद्ध। यह पूछा गया है आपसे, हेमिस सेचू फेस्टिवल जो है ये किसके जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? क्वेश्चन ये है और ऑप्शन है शंकराचार्य, पद्म संभव, दलाई लामा या फिर गौतम बुद्ध, ठीक है ना। तुक्का भी मार सकते हो, कोई परेशानी नहीं है, तुक्का मार सकते हो, कोई परेशानी नहीं है, बट रिप्लाई जरूर करिए सभी लोग, ठीक है ना। रिप्लाई is must, जब तक आप रिप्लाई नहीं करोगे बेटा तब तक मजा नहीं आएगा। रिप्लाई चाहिए मुझे हर हाल में, ठीक है ना, रिप्लाई चाहिए मुझे हर हाल में। सभी लोग come on, go for the reply, go for the answer. चलिए बताइए फटाफट क्या होगा इसका आंसर। मुझे पता है कि बहुत लोगों का कंफ्यूजन इसमें है दलाई लामा के साथ, लेकिन आपको ध्यान रखना है इसका आंसर क्या हो जाएगा, गुरु पद्म संभव। क्या हो जाएंगे? गुरु पद्म संभव। Good morning Heera Meena, welcome to the session. सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और जो लोग नए जुड़े हैं सेशन में, जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है सेशन को, एक बार बेटा प्लीज शेयर कर दीजिए सेशन को, और अगर अच्छा लग रहा है क्लास तो इसको लाइक भी कर दीजिए आप लोग। अगला सवाल यह है कि which king inscribed the Hathi Gumpha, जो उसको एलिफेंट केव कहते हैं, इंस्क्रिप्शन इन उदयगिरी हिल्स उड़ीसा। किस राजा ने उदयगिरी हिल्स उड़ीसा में हाथी गुम्फा शिलालेख को उत्कीर्ण किया था? Is it the Galveya, is it the Shobhana Raj, is it the king Kharavela और इज इट द वाडुका? जो हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन है, जो हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन है वो इनमें से किस राजा के द्वारा इंस्क्राइब किया गया था, किस राजा के द्वारा इनग्रेव की गई थी? यह सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है कि हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन इसमें से किस राजा की सबसे बड़ी देन थी। This is the question for you, please reply to me. हाँ जी बच्चों, एक बार फटाफट सब लोग रिप्लाई कीजिए इसको, सभी बच्चे फटाफट रिप्लाई करो इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन किसको डेडिकेटेड है यहां पे? तो आप क्या बताओगे? किंग खारवेल, जो कहां के थे? उदयगिरी हिल्स ऑफ उड़ीसा के। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का। अगला सवाल यह है कि as per the constitution of India the national capital territory of Delhi shall have a council of minister consisting of not more than how many of the total members in the legislative assembly. Bharat के संविधान के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में मंत्रियों की एक परिषद होगी जिसमें विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितने से अधिक नहीं हो सकती है? Point one, point one five, point zero five या पॉइंट जीरो टू। बहुत अच्छा सवाल है ये, ये सवाल बहुत बढ़िया है बेटा, इसको आंसर करो कि दिल्ली स्टेट असेंबली के अंदर जो मैक्सिमम टोटल मेंबर की जो स्ट्रेंथ हो सकती है वो कितने से अधिक नहीं हो सकती। मंत्री परिषद की बात हो रही है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, कितने से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, यह सवाल पूछा गया है आपसे। Come on guys, go for the reply. ये पॉइंट वन होगा, पॉइंट वन फाइव होगा, क्या होना चाहिए इसका आंसर ये बताओ। आपको पता है कि किसी भी कीमत पे 15% से ज्यादा, 15% से ज्यादा किसी भी स्टेट असेंबली में जो मंत्री परिषद की संख्या है वो एक्सटेंड नहीं कर सकती। तो 15% से ऊपर का कहीं कोई सीन नहीं है। अब अगर 15% के हिसाब से हम लोग देखें तो यहां पे पॉइंट वन है, पॉइंट वन फाइव है, इसके बाद पॉइंट जीरो फाइव है, जीरो पॉइंट टू है, तो क्या बोलेंगे हम लोग? बी ऑप्शन पॉइंट वन फाइव, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। Who was the founder of the Satyashodhak Samaj in nineteen century, ठीक है ना। 19वीं शताब्दी में सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी विवेकानंद, बी आर अंबेडकर, ज्योतिबा फुले या Ishwar Chandra Vidyasagar. Come on guys, go for the reply. Questions बहुत टफ नहीं है, बहुत आसान है। देखो पूरे सेट में कम से कम 10 क्वेश्चन तो ऐसे आप मान के चलोगे जो आउट ऑफ द बॉक्स होगा बेटा, तो उसको आप कंसीडर मत कीजिए ना। जो क्वेश्चन आपके लिए केक वॉक है उसको टिक करो और बढ़ते चलो आगे, ठीक है ना। जीवन में रुकना नहीं है, बढ़ना है, ठीक है ना। तो 19वीं शताब्दी में जो सत्यशोधक समाज है इसके संस्थापक कौन थे? विवेकानंद, अंबेडकर जी, ज्योतिबा फुले या फिर ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये पूछा गया है आप लोगों से। तो अगर सत्यशोधक समाज के संस्थापक की बात करें हम लोग तो ये क्या हो जाएगा? तो आप बताओगे ज्योतिबा फुले। कौन हो जाएंगे? ज्योतिबा फुले। क्लियर है ये पॉइंट? चलिए अगला सवाल आपका, question number 34, the sun heats the earth through which process? सूर्य जो है वो किस माध्यम से पृथ्वी को गर्म करता है? कंडक्शन प्रवाहक तत्व, रेडिएशन विकिरण, फिजन विखंडन या कन्वेक्शन के द्वारा। इसमें से वो कौन सा प्रोसेस है जिसके थ्रू सन जो है वो हीटअप करती है अर्थ को, यानी कि सूर्य जो है अपने किस प्रक्रिया के द्वारा पृथ्वी को गर्म करती है? कंडक्शन, रेडिएशन, फिजन या convection. Please go for the reply, please go for the answer. बहुत आसान सवाल है। हाँ जी बच्चों, रिप्लाई कीजिए सभी लोग। और बिल्कुल हौसला नहीं हारना है, सभी लोगों को सेशन में जुड़े रहना है, सेशन के साथ बने रहना है। अभी बहुत सारी चीजें आने वाली हैं। तो यहां पे क्या बताओगे आप? विकिरण बताओगे। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है इंसोलेशन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो आप बताओगे सूर्यताप। जो इनकमिंग सोलर रेडिएशन है, जिस प्रक्रिया के द्वारा सूर्य की किरणें पृथ्वी की सतह तक पहुंचती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? इंसोलेशन क्रिया या सूर्यताप क्रिया। और जिसके थ्रू पृथ्वी गर्म की जाती है वो रेडिएशन है। और इसी टेरेस्ट्रियल रेडिएशन से जो गर्म हवाएं ऊपर की ओर उठती है और जब टकराती है ग्लेशियर से तो ग्लेशियर पिघलनी शुरू होती है और ग्लेशियर पिघल करके पेरेनियल रिवर्स का क्या करती है? निर्माण करती है। तो याद रखना, अगर कभी भी यह सवाल पूछा जाए कि ग्लेशियर या जो हिमनाद है वो किस प्रक्रिया के द्वारा पिघलती है, तो आप क्या बताओगे? तो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन के कारण जो हीट एमिट होती है उसके द्वारा। अगला सवाल है, name the famous Indian painter who was honoured with the Kaisar Hind gold medal by the British viceroy of India Lord Curzon. उस प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार का नाम बताइए जिसे भारत के ब्रिटिश वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन ने केसरे हिंद स्वर्ण पदक से सम्मानित किया था। नंदलाल बोस, जामिनी रॉय, अवनींद्रनाथ टैगोर या doctor Raja Ravi Varma. Please go for the answer. यह बताना है आपको कि उस फेमस चित्रकार का नाम जिसने भारत के ब्रिटिश वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन ने केसरे हिंद स्वर्ण पदक से सम्मानित किया था। This is the question for you and you have to reply this. Come on guys, go for the reply. उस पेंटर का क्या नाम है? नंदलाल बोस, जामिनी रॉय, अवनींद्रनाथ टैगोर या फिर राजा रवि वर्मा। इससे आसान कुछ नहीं, इससे बेहतर कुछ नहीं, बस लगे रहिए और लाइक और शेयर करते रहिए, ठीक है ना। इसका आंसर क्या होगा? हाँ जी, केसरे हिंद गोल्ड मेडल से किसको सम्मानित किया गया था? तो आप क्या बताएंगे? राजा रवि वर्मा को, राजा रवि वर्मा को। अगला सवाल है, with which sport is Dattu Bhokanal associated? Dattu Bhokanal किस खेल से संबंधित है? दत्तू भोकानल किस खेल से संबंधित है? देखिए याद रखिएगा, आईबी और एसएससी के अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि इस स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन या स्पोर्ट रिलेटेड टर्म्स जो हैं वो बहुत ज्यादा एग्जाम्स में आती हैं। तो please keep answering the questions with me, ठीक है ना। फटाफट बताओ आप लोग। तो आपको बताना है कि जो दत्तू भोकानल है ये इनमें से किस खेल से संबंधित है। आप क्या बताओगे? नौकायान। किस चीज से है? नौकायान, जिसको हम क्या बोलते हैं? रोइंग। इसको ध्यान रखना है आपको, किस फील्ड से हो जाएगा? तो नौकायान। We are on the question number 37। अगला सवाल यह है बेटा कि during the occurrence of thunder and lightning क्या होता है? गर्जन और बिजली की घटना के दौरान इसमें से कौन सी प्रक्रिया आपको देखने को मिलती है? यह सवाल पूछा गया है। पहला है thunder is heard before lightning is seen, बिजली गिरने से पहले गर्जन सुनाई देती है। Lightning is seen at the same time as thunder, बिजली उसी समय देखी जाती है जब गर्जना सुनाई देती है। Whether lightning is seen first और thunder is heard first will depend upon the distance and angle of the clouds. चाहे बिजली पहले दिखाई दे या गर्जन पहले सुनाई दे, या पृथ्वी के बादलों की दूरी और कोण पर निर्भर करेगा। और lightning is seen before thunder is heard, बिजली गर्जना पहले सुनाई देती है, बिजली गर्जन सुनाई देने से पहले दिखाई देती है। बिजली गर्जन जो है वो आप पूछा गया है कि सुनाई देने से पहले दिखाई देती है, इसका क्या आंसर होगा? ये बहुत आसान सवाल है, ठीक है ना। पहले आवाज या पहले बिजली, पहले दिखाई, पहले आप जैसे आप क्रिकेट मैच को लाइव देखते होगे तो कभी-कभी आपको लगता होगा कि शॉट पहले खेली गई है और उसके बाद जो साउंड है वो क्या आया है, बाद में आया है। ऐसा दिखाई देता है आप लोगों को? बिल्कुल सुनाई देता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो स्पीड ऑफ लाइट है वो स्पीड ऑफ साउंड से क्या होती है, ज्यादा। तो आपको ध्यान रखना है कि lightning is seen before the thunder is heard. D will be the correct answer. Clear है ये? D will be the correct answer. अगला सवाल ये है, as per the constitution of India panchayat at the intermediate level may not be constituted in a state having a population not exceeding how much. Bharat के संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतें ऐसे राज्य में गठित नहीं की जा सकती है जिनकी जनसंख्या कितने से अधिक नहीं है, 25 लाख से ज्यादा, ट्वेंटी, सॉरी, ट्वेंटी, पच्चीस लाख से ज्यादा, 20 लाख से ज्यादा, 25 लाख से ज्यादा, ठीक है ना, सॉरी 12 लाख से ज्यादा या 15 लाख से ज्यादा, यह पूछा गया है। भारत के संविधान के अनुसार जो मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत है उसका गठन नहीं हो सकता है, cannot be constituted in a state having a population not exceeding how much, 25 lakh, 20 lakh, 12 lakh या फिर 15 lakh. Please guys go for the answer. इससे आसान कुछ नहीं, रिप्लाई होता रहना चाहिए और सेशन शेयर होते रहना चाहिए। 300 तक ले जाओ, अभी हम लोग 272 पे हैं, मेक it 300। ये तभी पॉसिबल है जब आप लोग सेशन को एक बार शेयर कर दो मेरे बच्चों, इसको शेयर करो और अगर पसंद आ रहा है सेशन तो लाइक करो और शेयर करो, ठीक है ना। कितना होना चाहिए इसका answer, please go for the answer. क्या बताओगे आप? 20 लाख। कितना है? 20 लाख, ये ध्यान रखना है। 20 lakh is the answer for this one, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 39 पर आते हैं हम लोग। Which Indian scientist has been chosen for the first Sheikh Saud International Prize for Materials Research by the Center for Advanced Materials of the UAE? किस भारतीय वैज्ञानिक को यूएई के उन्नत सामग्री केंद्र centre for advance material research द्वारा सामग्री अनुसंधान मटेरियल रिसर्च के लिए पहले शेख सऊद अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? अशोक सेन, जयंत नर्लिकर, रघुनाथ अनंत माशेलकर, आर ए माशेलकर या C N R Rao. Please go for it, please go for it, please go for the answer. Come on, सभी लोग रिप्लाई कीजिए इस क्वेश्चन का आंसर बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के। हाँ जी, सभी लोग रिप्लाई करो, इसका क्या आंसर होगा।
Is it Ashoka Sen, Jayant Narlikar, Raghunath Anant Mashelkar या सीएनआर राव? आप बताओगे इट्स द सीएनआर राव। क्या हो जाएगा? सीएनआर राव। अगला सवाल यह है यहां पे, the president may resign from his office by writing under his hand address to which of the following. राष्ट्रपति अपने पद से अपना इस्तीफा लिखित रूप में किसको प्रदान कर सकते हैं? भारत के उपराष्ट्रपति को, भारत के प्रधानमंत्री को, लोकसभा के स्पीकर को या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को? यह बताना है आपको, ठीक है ना। The president may resign from his office by writing under his hand address to which of the following. यह बताना है कि राष्ट्रपति अपने पद से अपना इस्तीफा लिखित रूप में किसे दे सकते हैं? उपराष्ट्रपति को, भारत के प्रधानमंत्री को, स्पीकर ऑफ द लोकसभा को या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। Please go for the answer, please go for the reply. बच्चों 285 लोग, 87 लोग लाइव हैं, इसको 300 तक ले जाओ एक बार सभी लोग, मेक इट 300। और इसके लिए शेयर करो सेशन को और लाइक करो सेशन को सभी लोग। If you are enjoying the class please do it for me, please do it for online benchers, please go for it. किसको देगा अपना इस्तीफा, यह पूछा गया है सवाल। हाँ जी, फटाफट रिप्लाई कीजिए आप लोग। क्या बताओगे आप? भा-, भारत के उपराष्ट्रपति को, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने। अगला सवाल यह है, the governor general of India was given the title of viceroy for the first time in which year? Bharat के गवर्नर जनरल को पहली बार वाइसरॉय की उपाधि कब दी गई थी? 1857 में, 1858 में, 1856 में या 1859 में? Please go for the answer. Governor General of India was given the title of viceroy for the first time in which year? Bharat के गवर्नर जनरल को पहली बार वाइसरॉय की उपाधि कब दी गई थी? 1857, 1858, 1856, 1859। हाँ जी, सभी लोग रिप्लाई करो फटाफट। आपको पता है कि 57 के विद्रोह के बाद जो सिपाही म्यूटिनी थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 लाया गया, जिसके बाद जो कंपनी रूल थी वो इंडिया में समाप्त की गई और उसकी जगह पे क्राउन का शासन आया, यानी कि the entire power from the company was shifted to the crown. और उसके बाद गवर्नर जनरल के पद को भंग करके क्राउन के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में किसे लाया गया था? वाइसरॉय को। तो आंसर क्या हो जाएगा? 1858, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के द्वारा। ऑल क्लियर, ऑल डन, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। चलिए अगला सवाल यह है बेटा यहां पे कि a pillar containing inscription from three different periods, Mauryan period, Gupta period and Mughal period is located at which place? बहुत अच्छा सवाल है ये। वह स्तंभ जिसमें तीनों अलग-अलग अवधियों यानी मौर्य काल, गुप्त काल और मुगल काल, इन तीनों के शिलालेख कहां पर स्थित है? लौरिया नंदनगढ़, रुमिनदेई, तोपरा या फिर इलाहाबाद। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, it's a very very important question, it's a very very important question. हम लोग 298 पे वॉचिंग हैं, make it 300 guys, come on, share the session with everyone, make it 300, 300 बनाओ इसको सभी लोग, फटाफट करो इसको।
वो पिलर कहां पर है? A pillar containing, a pillar containing inscription from the three different periods, Mauryan period, Gupta period and Mughal period, कहां पे लोकेटेड है? लौरिया नंदनगढ़, रुमिनदेई, तोपरा या फिर Allahabad? Please go for the answer. फटाफट आंसर चाहिए मुझे इस क्वेश्चन का। क्या होगा इसका आंसर? तो आप क्या बताओगे? इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में। D is the correct answer. अगला सवाल है, which of the following governor generals introduced a code which provided for the separation of revenue administration from judicial administration? Revenue administration from the which one judicial administration. निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने एक संहिता पेश की जिसके तहत न्यायिक प्रशासन से राजस्व प्रशासन को क्या किया गया था, अलग किया गया था? वो कौन सा गवर्नर जनरल है, वो कौन सा गवर्नर जनरल है जिसने इंट्रोड्यूस किया एक कोड को, जिसने प्रोवाइड किया separation of revenue administration from the judicial administration. Revenue administration को जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन सेपरेट करने के लिए किस गवर्नर जनरल ने अनुशंसा की थी? Lord Cornwallis, William Bentinck, Wellesley या Warren Hastings? Please go for the reply, please go for the reply. सभी लोग इसको आंसर कीजिए, कॉर्नवालिस, विलियम बेंटिंक, वेलेजले या फिर वॉरेन हेस्टिंग। कम ऑन, जज्बा दिखाओ सब लोग। इसी जोश के साथ, इसी उमंग के साथ सेशन में बने रहिए। अभी और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं और इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। 40% क्वेश्चन यहीं से है, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। It is the Lord Cornwallis. क्या होगा answer? Lord Cornwallis. A is the correct answer. अगला सवाल यह है, which of the following is not a fundamental right of Indian citizen? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नागरिकों का मौलिक अधिकार नहीं है? Which of the following is not a fundamental right of the Indian citizen? Is it a right to property, संपत्ति का अधिकार? Is it right to constitutional remedies, संवैधानिक उपचार का अधिकार? Is it right to form association, संघ बनाने का अधिकार? और is it freedom of movement, आंदोलन की स्वतंत्रता का अधिकार? कौन सा फंडामेंटल राइट नहीं है, यह बताना है आप लोगों को। Come on, reply to this question. कौन सा वो क्वेश्चन, कौन सा वो है जो फंडामेंटल राइट नहीं है? आपको पता है कि आर्टिकल 300A, आर्टिकल 300A को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा गया था 44th अमेंडमेंट एक्ट 1978 के द्वारा, जो कि जनता पार्टी की सरकार थी जब मोरारजी देसाई हमारे प्रधानमंत्री थे, और उन्होंने संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा करके एक कानूनी हक यानी कि लीगल राइट डिक्लेयर किया। This is called as the right to property. So answer will be which one? Right to property. Very good, क्या बात है। यही जज्बा चाहिए बेटा, यही जज्बा, जिस हिसाब से आप जुड़े हुए हो ना, बस यही जज्बा चाहिए। एक बार साढ़े तीन सौ बनाओ इसको, 311 पे लाइव चल रहा है, make it 350 on the online benchers SSC railway channel, जिसको दिखाओ आपकी हमसे बेहतर कोई नहीं है। और ये जज्बा आपको दिखाना पड़ेगा, और ये तभी संभव है जब आप लोग इस सेशन को अपने दोस्तों तक पहुंचाओगे।
Which of the following bodies is primarily concerned with the maintaining the integrity of the international financial system? निम्नलिखित में से कौन सा निकाय मुख्य रूप से अंतरराष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली की अखंडता को बनाए रखने से संबंधित है? कौन सा निकाय मुख्य रूप से अंतरराष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली की अखंडता को बनाए रखने के लिए बनाई गई है? IMF, International Monetary Fund, FATF, Financial Action Task Force, AIIB, Asia Infrastructure Investment Bank या फिर ADB, Asian Development Bank. Please go for the reply. सभी लोग एक बार रिप्लाई हो जाए बेटा, सब लोगों के द्वारा, सभी लोग एक बार रिप्लाई करो जितने लोग लाइव हैं। Please go for the reply, please go for the answer, ठीक है ना? सभी लोग रिप्लाई कीजिए। हाँ जी, please go for it, I want the reply from each one of you. कौन सा वो अथॉरिटी है, क्या बताओगे आप इसमें? FATF, financial, financial action task force, ठीक है ना? और ये किसकी इनिशिएटिव है? तो आप बताओगे जी सेवन कंट्रीज की, जी सेवन की इनिशिएटिव है ये। अगला सवाल ये है, batholiths are landforms created by which activities? महास्कंद, जिसको बैथोलिथ कहा जाता है, महास्कंद, इनमें से किसके द्वारा निर्मित एक भू आकृति संरचना है? भूजल यानी कि ग्राउंड वाटर, वॉल्केनिक एक्टिविटी ज्वालामुखी गतिविधियां, फ्लूवियल एक्शन नदियों के द्वारा, या ग्लेशियर यानी कि हिमनादों के द्वारा। यह बताना है आपको। जो बैथोलिथ्स हैं, जिसको हम महास्कंद कहते हैं, ये जो लैंडफॉर्म्स है, ये इसमें से किसके द्वारा क्रिएट किया गया है? Ground water, volcanic activities, fluvial action या फिर glaciers. Please go for the reply. अच्छा, जज्बा कम नहीं होना चाहिए बच्चों, लाइक गिरने नहीं चाहिए और शेयर गिरना नहीं चाहिए, ठीक है ना? सभी लोग, पीडीएफ मिलेगी बेटा, पीडीएफ सबको मिलेगी, पीडीएफ की चिंता नहीं है। अभी केवल क्वेश्चन पे कॉन्सेंट्रेट करो। अभी हम लोग आधे पे पहुंचने वाले हैं, उसके बाद मैं आपको 50 क्वेश्चन अभी और कराऊंगा, बस जज्बा बनाए रखो, ठीक है ना? Which of the following industries is not included in the 8 core industries of India? Bharat के जो 8 कोर उद्योग हैं, जो इंडिया के 8 कोर इंडस्ट्रीज हैं, उसमें कौन सम्मिलित नहीं है, उसमें कौन शामिल नहीं है, यह पूछा गया है आपसे। इसका जवाब दो आप लोग, ठीक है ना? 8 कोर इंडस्ट्रीज में कौन शामिल नहीं है, 8 कोर इंडस्ट्रीज में कौन कौन सी शामिल नहीं है, ठीक है ना? देखो, अगर हम लोग 8 कोर इंडस्ट्रीज की बात करते हैं यहां पे, तो आपको ध्यान रखना है कोल है, इसके बाद आपको ध्यान रखना है यहां पे क्रूड ऑयल है, इसके बाद आपको यहां पे ध्यान रखना है नेचुरल गैस है, इसके बाद आपको यहां पे ध्यान रखना है कि पेट्रोलियम, ठीक है ना, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं, पेट्रोलियम रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं, इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि फर्टिलाइजर है, इसके बाद ध्यान रखना है यहां पे सीमेंट है, ठीक है ना, और इसके बाद आपको ध्यान रखना है स्टील है, और इसके बाद ध्यान रखना है आपको इलेक्ट्रिसिटी है। तो ये जो है वो एट कोर इंडस्ट्रीज हैं, कहां पे? तो हम बताओगे आपके इकोनॉमिक सेक्टर में। अब सवाल ये पूछा गया है कि इसमें से कौन सा नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा? Cotton. A is the correct answer. Clear है? मैंने सारे इंडस्ट्रीज बता दी हैं आप लोगों को, coal, crude oil, natural gas, petroleum refinery, fertiliser, cement, steel और इलेक्ट्रिक। तो कॉटन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। Which of the following planets is not a Jovian planet? इनमें से कौन सा ग्रह जोवियन ग्रह नहीं है? Which of the following is not an Jovian planet? एक बार फिर देख लो आप लोग क्या था इसमें। तो कोल है, क्रूड ऑयल है, नेचुरल गैस है, पेट्रोलियम रिफाइनरीज है, फर्टिलाइजर है, सीमेंट है, स्टील है और इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है ना। अब सवाल यह पूछा गया है कि इसमें से कौन सा जोवियन ग्रह नहीं है। जोवियन का मतलब क्या है? जुपिटर लाइक, जुपिटर के समान कौन सा ग्रह नहीं है? सैटर्न शनि, यूरेनस अरुण, मार्स मंगल या डी बृहस्पति, यह पूछा गया है। क्या बताओगे इसके अंदर आप लोग? बिल्कुल सही कहा आपने, मार्स जो है वो क्या है? टेरेस्ट्रियल प्लैनेट है। ये क्या है? तो आप बताओगे इट्स अ टेरेस्ट्रियल प्लैनेट, ठीक है ना। तो बाकी जो बच गया वो क्या हो जाएगा? आपका जोवियन प्लैनेट हो जाएगा। अगला सवाल, sports person Duryodhan Singh Negi is renowned for which sport? प्रसिद्ध खिलाड़ी दुर्योधन सिंह नेगी किस खेल से संबंधित है? आर्चरी यानी कि तीरंदाजी, या फिर शूटिंग निशानेबाजी, लॉन टेनिस, या फिर बॉक्सिंग यानी कि मुक्केबाजी। यह बताना है आपको। नेगी साहब किस खेल को प्रेजेंट करते हैं, ये किस खेल से एसोसिएटेड हैं? Duryodhan Singh Negi, archery, shooting, lawn tennis या बॉक्सिंग। हाँ जी बच्चों, एक बार रिप्लाई हो जाए इसको लेकर के सभी लोग, ठीक है ना। जज्बा कम नहीं होना चाहिए। पचास क्वेश्चन और हैं अभी, पूरी तरीके से मेरे साथ बने रहो आप लोग। सवा ग्यारह तक खत्म कर दूंगा, आप टेंशन मत लो। ये क्या हो जाएगी? बॉक्सिंग यानी कि मुक्केबाजी। दुर्योधन सिंह नेगी किससे हो जाएगा? मुक्केबाजी से। रिवर काबनी जो है ये इसमें से किस नदी की सहायक नदी है? काबनी नदी किसकी सहायक नदी है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा या कावेरी। आपको यह बताना है कि जो काबनी रिवर है ये किसकी ट्रिब्यूटरी है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा या कावेरी की। इससे सवाल, इससे आसान कुछ नहीं। हाँ जी, सभी लोग जितने लोग लाइव हैं, एक बार जो लोग नए जुड़े हैं सेशन में, एक बार लाइक कर दो अगर अच्छा लग रहा है सेशन तो, और साथ में शेयर कर दो सेशन को। सभी लोग एक बार दम लगा के ऐसा कर दो सभी लोग, ठीक है ना। तो आप क्या बताओगे यहां पे, काबनी जो है वो कहां से, किसकी ट्रिब्यूटरी है? कावेरी की। और ध्यान रखिएगा, काबनी एकमात्र ऐसी सहायक नदी है कावेरी की जो कि केरला से ओरिजिनेट होती है, जबकि कावेरी बहती कहां से है? कर्नाटक और तमिलनाडु से। तो D is the correct answer. बता दूं मैं आपको, आज सुबह ग्यारह बजे से इंग्लिश ग्रामर का एफकैट पे सेशन होगा, हंड्रेड मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। इस सेशन के बाद ग्यारह बजे आपका इंग्लिश का सेशन होना है इंग्लिश ग्रामर पे एफकैट के लिए, ठीक है ना। और साथ ही साथ शाम साढ़े पांच बजे आज करंट अफेयर का पहला पार्ट होगा कासिफ अंसारी सर के साथ इसी चैनल पे, ठीक है ना। चलिए, Which of the following era is also known as the age of mammals? किस युग को स्तनधारी युग के रूप में जाना जाता है? ठीक है ना, इसमें से कौन सा वो एज है जिसको हम स्तनधारी युग के रूप में जानते हैं? Neozoic, Palaeozoic, Cenozoic, Mesozoic. Please go for the answer. किस एज को आप एज ऑफ मैमल्स के रूप में जाना जाता है? सेशन खत्म नहीं हुआ है बेटा, अभी अभी हम लोग सेशन पे हैं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अभी 50 क्वेश्चंस और कराऊंगा। Stay with me, stay tuned with me, और हमेशा अभी ऑनलाइन बेंचर्स के साथ जुड़े रहो आप लोग। अभी और भी बहुत सारे क्वेश्चंस आने बाकी हैं। तो आप क्या बताओगे यहां पे कौन सा सवाल हो जाएगा यहां पे? तो आप क्या बताओगे? इट्स द विच ऑप्शन? आप क्या बताओगे यहां पे? सेनोजोइक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सेनोजोइक, नूतन जीवी। अगला सवाल यह है, Sultan of Johor Cup is a tournament of which sport? Sultan of Johor Cup किस खेल का टूर्नामेंट है? स्पोर्ट्स से तो क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे, आप स्पोर्ट्स के क्वेश्चन को बिल्कुल भी नजरअंदाज नहीं कर सकते, दरकिनार नहीं कर सकते, ये सवाल बिल्कुल आएगा। स्पोर्ट्स सेक्शन के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Sultan of Johor Cup tournament जो है वो किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी या बैडमिंटन? हाँ जी, सभी लोग रिप्लाई कीजिए। सुल्तान जौहर कप टूर्नामेंट किस खेल से रिलेटेड है, किस खेल से संबंधित है, यह पूछा गया है आपको। तो आप क्या बताओगे? इट्स द हॉकी। क्या हो जाएगा? It's the hockey. C is the correct answer. Sports पे लाऊंगा session, don't worry. Mysore Peta is a traditional attire which is worn on the which of the following body parts? जो मैसूर पेटा एक पारंपरिक पारंपरिक पोशाक है, इसे हम किस अंग पे पहनते हैं? रिस्ट यानी कि कलाई, वेस्ट यानी कि कमर, शोल्डर यानी कि कंधा और हेड यानी कि सिर। यह पूछा गया है आपसे, ठीक है ना। जो मैसूर पेटा है, जो एक ट्रेडिशनल अटायर है, इसको हम कहां पर पहनते हैं? This is the question for you. बच्चों बिल्कुल जुड़े रहो, जो लोग जुड़ेंगे लास्ट तक उनको ज्यादा प्रॉफिट होगा। तो जाने की जरूरत नहीं है, बने रहने की जरूरत है और शिद्दत को दिखाने की जरूरत है। तो इसी शिद्दत के साथ सेशन पे लगे रहिए और सेशन को गिरने मत दीजिए। आप लोग सेशन को उठा के रखो और ये आपकी जिम्मेदारी है। ये बताइए क्या होगा, मैं तो अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूं ताकि चीजें आपको याद हो जाएं। तो याद रखिएगा जो मैसूर पेटा है ये कहां पे पहना जाता है, तो आप क्या बताओगे? सिर के ऊपर यानी कि हेड के ऊपर। अगला सवाल यह है, in the context of capital markets the abbreviation FPO stands for what? FPO का संदर्भ इसमें से किससे है? Free public offer, first portfolio operation, follow on public offer या first public offer. What does FPO stands in the context of capital market? Capital market के संदर्भ में कौन सा कथन एफपीओ के लिए सही है? Is it the free public offer, First portfolio operation, follow on public offer या फिर first public offer. Come on reply to me, क्या होना चाहिए एफपी का, एफपीओ का आंसर? देखो सबसे पहले आती है आईपीओ, जिसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर, और उस आईपीओ से जितना अमाउंट हमें मार्केट से चाहिए अगर वो हम जनरेट नहीं कर पाते हैं तो उसके सब्स्टिट्यूट में हम लेकर के आते हैं फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर, ठीक है ना। एफपीओ क्या हो जाएगा? आईपीओ के बाद जारू, जारी किया गया इंस्ट्रूमेंट जिसका एक ही मकसद है कि मार्केट से अधिक से अधिक पैसा हम क्या कर सकें, जनरेट कर सकें। चलिए अगला सवाल यह है बच्चा कि in the context of the state and administration in the Delhi Sultanate the term muqti means what? Delhi सल्तनत में राज्य और प्रशासन के संदर्भ में मुक्ति शब्द का अर्थ क्या है? यानी कि जो मुक्ति वर्ड है वो सल्तनत पीरियड में एडमिनिस्ट्रेशन के किस पार्ट के लिए यूज किया गया था? यह होता था ग्राम पंचायत का मुखिया, हेड ऑफ ग्राम पंचायत, जिला स्तर का न्यायिक अधिकारी और district level judicial official, the holder of land assignment called iqta, iqta नामक भूमि अभी हस्तांकन के धारक, the head of a village community या ग्राम समुदाय का प्रमुख, ठीक है ना। आपको पूछा गया है कि मुक्ति शब्द का प्रयोग सल्तनत काल में एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए प्रशासनिक दृष्टिकोण से किस चीज के लिए किया गया था, किस तरह के एडमिनिस्ट्रेटर के लिए किया गया था, किस प्रकार के प्रशासनिक अधिकारी के लिए इस्तेमाल किया गया था शब्द मुक्ति। तो आपको ध्यान रखना है इक्ता नामक भूमि अभिहस्तांकन के धारक, ठीक है ना, the holder of a land assignment called iqta. और आपको पता है कि इल्तुतमिश वो शासक था, सुल्तान था स्लेव डायनेस्टी का, ठीक है ना, जो कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद और स्लेव दास दोनों था, जिसने इक्ता सिस्टम और दल चालीसा की क्या की थी, शुरुआत की थी। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला सवाल यह है, as per the interpretation by the Supreme Court of India, tapping of phone calls infracts the fundamental right provided in which article of the Constitution? Bharat के सर्वोच्च न्यायालय की व्याख्या के अनुसार फोन कॉल का दोहन संविधान के किस अनुच्छेद में प्रदत्त मौलिक अधिकार को बाधित करता है? यानी कि किसी भी नागरिक के अगर फोन कॉल को टैप किया जा रहा है तो वो उस नागरिक के किस मौलिक अधिकार का हनन है और वो कौन से, वो कौन सा आर्टिकल है जिसके अंतर्गत हम कह सकते हैं कि नागरिक के मौलिक अधिकार का हनन किया जा रहा है। Tapping of phone, phone calls is the violation of which fundamental right mentioned in the Indian Constitution? Article 21, Article 25, Article 24 या आर्टिकल 22? ये पूछा गया है आपसे, ठीक है ना, कि भाई टैपिंग ऑफ फोन कॉल्स जो है ये किस आर्टिकल का वायलेशन है, ठीक है ना। आप बताओ, बिल्कुल सही कहा आपने, राइट टू प्रिवेसी, निजता का अधिकार, निजता का अधिकार, और निजता का अधिकार जो है वो किस आर्टिकल में है? 21 में। So A is the correct answer for this question. Brilliant. अगला सवाल, <clears throat> What did the term Shala Bhog stand for with respect to revenue administration under the imperial Cholas? शाही चोला राजवंश के तहत राजस्व प्रशासन के संबंध में शाला भोग शब्द का क्या अर्थ था? यानी कि जब चोल राजवंश का शासन था तो उन्होंने रेवेन्यू के टर्म्स में एक वर्ड यूज किया था शाला भोग, उसका क्या मतलब था? The land donated for the maintenance of a school, विद्यालय के रखरखाव के लिए दान की गई भूमि, अ न्यूली सेटल्ड विलेज, एक नया बसाया गया गांव, land donated to a warrior, एक योद्धा में को दान में दी गई जमीन, या land donated for the maintenance of irrigation facilities, सिंचाई सुविधाओं के रखरखाव के लिए दान की गई भूमि। शाला भोग क्या था? चोल एडमिनिस्ट्रेशन में जो कर की एक प्रणाली थी, शाला भोग नाम का जो कर था, उस शाला भोग कर का मतलब क्या था, उसका मीनिंग क्या था, यह पूछा गया है। कोई आंसर है आप लोगों का? Please tell me about this, please tell me about the question number 57। What will be the answer for the Shala Bhog? Please go for it. Come on guys, reply to me very quickly. फटाफट क्या बताओगे? जो बिल्कुल कहा गया आपने, तो अगर हम शाला भोग की बात करते हैं तो land donated for the maintenance of a school हो जाएगा। बिल्कुल सही कहा आपने, land donated for the maintenance of the school हो जाएगी, बिल्कुल सही है। Which of the following traditional dances is not a martial art form? निम्नलिखित में से कौन सा पारंपरिक नृत्य मार्शल आर्ट का रूप नहीं है? इसमें चार डांस दिए गए हैं और पूछा गया है कि कौन सा डांस फॉर्म मार्शल आर्ट का फॉर्म नहीं है। Please reply to me very quickly, come on guys. Which of the following traditional dances is not a martial art form? ये पूछा गया है यहां पे। सभी लोग फटाफट बताओ। छऊ, भबई, उसके बाद कलारी पयट्टू या लाजिम, ये पूछा गया है। कौन सा डांस फॉर्म ऐसा है जिसका जो कि ट्रेडिशनल डांस फॉर्म नहीं है मार्शियल आर्ट फॉर्म का? हाँ जी बच्चों, एक बार रिप्लाई करो सभी लोग, quickly go for the reply. क्या बताओगे आप यहां पे? It's the Bhavai. क्या हो जाएगा? It's the Bhavai. Clear है ये? Please reply to me. अगला सवाल यह है, सुरमा नदी which is also known as the Barak river originates in which of the following state? बहुत अच्छा सवाल है ये, कई बार एग्जाम में आया है, इसको आपको बिल्कुल नहीं भूलना है। सुरमा रिवर के बारे में पूछा जा रहा है कि this Surma river which is also known as the Barak river basically originates in the which of the following hills? Is it the Manipur hills? Is it the Patkai Bum? Is it the Mizo hills? Or is it the Naga hills? Please go for the reply. जोश बिल्कुल खत्म नहीं करनी है आप लोगों को। अभी हम लोग 59th question पे हैं, अभी 31 क्वेश्चंस मुझे आपको और कराने हैं, 41 questions. So please maintain the tempo of the class. So you have to tell me कि this Surma river which is also known as the Barak river originates from which of the following hills? Is it Manipur, Patkai Bum, Mizo और द नागा हिल्स? ये याद रखना, जो पटकाई बुम है ये कहां पर है तो आप बताओगे अरुणाचल में। This is in the state of Arunachal, ये ध्यान रखना है। और इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? It's the A option, that is the Manipur hills. Question number 60 पे हम लोग आ रहे हैं।
Who among the following has co-authored the book titled Good Economics for Hard Times, Better Answers to Our Biggest Problems? This is the question for you कि who is the co-author of the book titled Good Economics for Hard Times, Better Answers to Our Biggest Problems? Is it Abhijit Banerjee? Is it Amartya Sen? Is it Raghuram Rajan? Or is it Kaushik Basu? Please go for the answer. The book is Good Economics for the Hard Times, Better Answers to Our Biggest Problems. Yes, please go for the reply. और मैं आपको एक हिंट देता हूं कि इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया है इकोनॉमिक्स का, and he belongs to the Indian origin. He has the background from the state of West Bengal and he is none other than one of the reputed economists of the world, that is Abhijit Banerjee. Am I clear to you all? क्या ये पॉइंट क्लियर है आप लोगों को? इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। Question number 61st. Now the countdown begins. Which of the following ports is not located in Gujarat? इनमें से कौन सा बंदरगाह जो है, ठीक है ना, आपको ध्यान रखना है कि भाई गुजरात में नहीं है। कौन सा बंदरगाह गुजरात में नहीं है? Is it Sikka port, is it Dighi port, is it Okha port और is it Mundra port? Which of the following port is not in the states of Gujarat? ये बताओ आप लोग। Which of the following port is not in the state of Gujarat? Please reply to me very quickly. Sikka, Dighi, Okha या Mundra? Please tell me about this particular question. फटाफट बताओ आप। देखो ध्यान रखना है आपको, ये जो दीघी पोर्ट है ये आपको कहां पे है, तो आप क्या बताओगे? महाराष्ट्र के अंदर। दीघी कहां पे है? महाराष्ट्र में। और दीघी के अलावा बाकी जितने भी पोर्ट्स हैं, सीका है, ओखा है, मुंद्रा है, ये कौन से स्टेट में हो जाएंगे? It's in the state of the Gujarat. देखो भाई, भारत में दो ही चीज चल रही है, एक तो फॉग चल रहा है और दूसरा गुजरात चल रहा है। आप कहीं भी चले जाओ केवल ये चीजें कॉमन मिलेंगी आपको, ठीक है। Next important thing is that कि which of the following statements is true regarding the disinflation. बहुत अच्छा सवाल है। पांच मार्केट कंडीशंस होती है, inflation, deflation, disinflation, reflation and stagflation. Now the question is that कि which of the statement is true related to the disinflation? It is a scenario when the inflation is mainly due to inflation of only a few commodities and not of all commodities. An overall decrease in the prices over a specific period of time, a decrease in the rate of inflation in a specific period, and a sudden sharp decline in the prices due to the unexpected reasons. Always remember कि we have five scenario and five conditions in the market: inflation, deflation, disinflation, stagflation, and then we have the reflation. You have to answer this question कि disinflation के संदर्भ में कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल सही बैठ रहा है। चलो फटाफट रिप्लाई करो सभी लोग।
अभी मैं सारे ऑप्शंस को एक्सप्लेन कर दूंगा, पहले आप इसका आंसर बताओ मुझे क्या होना चाहिए। देखो डिसइन्फ्लेशन कब होती है, ठीक है ना, अगर, अगर प्राइसेज जो हैं, अगर प्राइसेज जो हैं वो क्या कर रही हो, डिक्रीज कर रही हो, किस तरीके से, स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में। आपको ध्यान रखना है जब ग्रेजुअल डिक्रीज होगा, जब ग्रेजुअल डिक्रीज होती है तो डिसइन्फ्लेशन, अगर सडन इंक्रीज हो गई तो इन्फ्लेशन, और जहां पे out of the multiple commodities अगर केवल कुछ कमोडिटीज की प्राइसेस बढ़ रही है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको कहा जाता है स्क्यूफ्लेशन। इसको क्या बोलते हैं, स्क्यूफ्लेशन कहा जाता है। और स्टैगफ्लेशन कब होगा, जब अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन दोनों एक साथ हो जाए। अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन जब दोनों एक साथ हो जाए तो उसको क्या बोल देंगे हम लोग, स्टैगफ्लेशन बोल देंगे। हम्म, Who started the Tamil weekly magazine Kudi Arasu? Kudi Arasu जो है ये एक तमिल साप, साप, साप्ताहिक पत्रिका है कुडी आरसू। इसकी शुरुआत इनमें से किसके द्वारा की गई थी? C Natesa Mudaliar, Periyar E V Ramaswamy, T M Nair या फिर चिन्ना स्वामी सुब्रमण्यम भारती। ये चार इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं। दिस इज नहीं, डिमांड पुल तब होगा अनुराग जब aggregate supply is not equal to aggregate demand. अब सवाल यह पूछा गया है कि तमिल वीकली मैगजीन जो कुडू आरसू है, ठीक है ना, वो किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी? This is the question for you. फटाफट बताइए सब लोग। अभी हम लोगों को लगभग 37 क्वेश्चंस और करने हैं, तो आप लोग बने रहिए इसी जज्बे के साथ, इसी जोश के साथ। और जो लोग नए हैं सेशन पे, प्लीज लाइक कीजिए सेशन को और शेयर भी कीजिए साथ साथ। आप क्या बताओगे? Periyar E V Ramaswamy. So B is the correct answer. Periyar E V Ramaswamy will be the answer for which one? The Tamil weekly magazine Kudi Arasu. अगला सवाल ये रहा आपके स्क्रीन पे। Part 4 of the Constitution of India does not explicitly expect the state to secure which of the following. Bharat के संविधान का भाग 4, जिसमें directive principles of state policy है, राज्य के नीति निर्देश तत्वों की चर्चा की गई है, स्पष्ट रूप से राज्य को क्या सुरक्षित नहीं करने का गाइडलाइन देता है, यह सवाल पूछा गया है। Is it the maternity leave for the employed women, यानी कि नौकर, नौकरी पेशा महिलाओं के लिए मातृत्व अवकाश, equal pay for equal work, समान काम के लिए समान वेतन, एडिक्वेट मींस ऑफ लाइवलीहुड, आजीविका के पर्याप्त साधन, या no concentration of wealth and means of production. इसमें से कौन सा वो अधिकार है जो कि पार्ट 4 में मेंशन नहीं किया गया है? इसको बताओ आप लोग क्विकली। हाँ जी बच्चों, एक बार फटाफट रिप्लाई करो सभी लोग। इसका क्या होना चाहिए? Part 4 of the constitution of India does not explicitly expect the state to secure which of the following? Any idea? Please tell me about this. हाँ जी, फटाफट बताओ सभी लोग। इसका आंसर क्या हो जाएगा? It's the A, maternity leave for the employment women की भी प्रावधान रखी गई है कि भाई मैटरनिटी लीव जो है that is work without pay, नहीं सॉरी, वर्क, पे विदाउट वर्क का जो प्रावधान है वो रखा गया है इसके अंदर। अगला सवाल क्या है हमारा? Tolkappiyar is a famous ancient grammarian of the which language? Tolkappiyar किस भाषा का एक प्रसिद्ध प्राचीन व्याकरण करता है? तमिल, कन्नड़, तेलुगु या उड़िया? तमिल, तेलुगु, कन्नड़ या उड़िया, ये बताओ आप लोग। ये बताना है आपको कि तोलकापियार जो है ये किस इंपॉर्टेंट लैंग्वेज का सबसे महत्वपूर्ण ग्रामेरियन था? Tamil, Kannada, Telugu, Odia. Tamil, Kannada, Telugu, Odia. Tolkappiyar is a famous ancient grammarian of which language? फटाफट बताइए सभी लोग, please go for the reply. हाँ जी, एक बार सभी लोग इसको रिप्लाई कीजिए ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। और बिल्कुल बेटा जोश खत्म नहीं करना है आपको, मेंटेन रखना है अपने जोश को। आप क्या बताओगे? It's the Tamil language. 65 का आंसर क्या हो जाएगा? A option. अगला सवाल यह है कि which of the following archaeological sites has evidence of pit dwelling? निम्नलिखित में से किस पुरातात्विक स्थल पर गड्ढे में होने के प्रमाण होते हैं? यानी कि पिट ड्वेलिंग का मतलब होता है गड्ढों में घर बना के रहने की कला। राणा गुंडई, मेहरगढ़, बुर्ज होम या फिर पालावोय, इसमें से कहां पे पिट ड्वेलिंग जो है वो सबसे ज्यादा फेमस है, ये पूछा गया है आपसे, ठीक है ना। राणा गुंडई, मेहरगढ़, बुर्ज होम या फिर पालावोय, ये पूछा गया है। Please go for the answer. इसका क्या क्या आंसर होना चाहिए ये बताओ सभी लोग, ठीक है ना। Which of the following archaeological sites has evidence of the pit dwelling? क्या होगा इसका आंसर? आप बताओगे बुर्ज होम। इसके अलावा एक और जगह पे इसका साइन मिला है, वो कहां पर है पता है आपको? तो ध्यान रखना है पंजाब के रोपर में। तो पिट ड्वेलिंग जो है, जहां गर्त में लोग घर बना के रहते थे, वो बुर्ज होम में है। हाँ प्लीज पूछिए नटराजन जी, क्या क्वेश्चन है आपका? और बुर्ज होम कहां पर है? बुर्ज होम है, गुफ कराल है, ये सब कहां पे है? तो जम्मू कश्मीर का एरिया था हमारा ये। C is the correct answer. सवाल यह है कि which of the following diseases has been eradicated world wide? निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी दुनिया भर में क्या कर दी गई है, समाप्त की गई है, ठीक है ना, या उसको इरेडिकेट कर दिया गया है? Plague, then we have dracunculiasis, is it chicken pox और इज इट स्मॉल पॉक्स? इसमें बिल्कुल टूथपेस्ट में नमक है भाई, <laughs> पूरी बोरी भर भर के है, वो भी टाटा का नमक है, टेंशन मत लो, देश का नमक है, देश का। <laughs> चलिए, तो which of the following diseases has been eradicated world wide? तो आप क्या बताओगे? इट्स द स्मॉल पॉक्स यानी कि चेचक। कौन सा है? स्मॉल पॉक्स यानी कि चेचक।
इसको बोलो हमारे टूथपेस्ट में क्लोव भी है।
<laughs> हवन करेंगे हम लोग, ठीक है ना। It's the plague, then we have dracunculiasis, chicken pox and the small pox, ठीक है, इसको ध्यान रखना है भाई। जो आपने वो यूज किया है, क्या नाम है, बाबा रामदेव का टूथपेस्ट, तो बाबा रामदेव के टूथपेस्ट में लगभग सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, ठीक है ना। नमक के साथ वहां पे जायफल भी है, ब्लैक पेपर भी है, तो वो टूथपेस्ट कम कराते हैं, हवन ज्यादा कराते हैं, ठीक है ना। हाँ हाँ, नेहा मैम ही आई थी, बिल्कुल <laughs> चेचक होगा इसका आंसर। चलिए अगला सवाल यह है कि the novel title Queen, the novel title Quixote is authored by which of the following? Quixote novel जो है इसके ऑथर कौन है? ठीक है ना, अमित चौधरी, वीएस नाइपॉल, सुकुमार सेन या फिर सलमान रश्दी। बिल्कुल सफिशिएंट है भाई, बस अभी आप इस पे कॉन्सेंट्रेट करो, ठीक है ना। आपको बताना है कि the novel titled Quixote is authored by which of the following author? Is it Amit Chaudhary, V S Naipaul, Sukumar Sen और is it the Salman Rushdie? Please go for the reply. सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, quickly go for the reply. हाँ जी बच्चों, क्या होगा इसका आंसर? तो आप क्या बताओगे? सलमान रश्दी। जो जोश है वो कम नहीं होना चाहिए, लाइक और शेयर होते रहने चाहिए सेशन के अंदर। अगला सवाल यह है बेटा कि which state of India is given the popular name of India's bread basket? ठीक है ना, आपको ध्यान रखना है कि भारत के किस राज्य को भारत की रोटी की टोकरी के लोकप्रिय नाम से जाना जाता है। Which state of India has been given the popular name of India's bread basket? Is it A Assam, is it B Maharashtra, is it C Uttar Pradesh और is it D Punjab? Please go for the answer. Bread basket of India इसमें से किस स्टेट को कहा गया है? Which of the following is called as the bread basket? ऐसा इसलिए क्योंकि इस स्टेट में जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है वो मानसून पे डिपेंड नहीं है, यहां पे वेल डिफाइंड इरिगेशन सिस्टम है और पूरे इंडिया में जो पर हेक्टेयर प्रोडक्टिविटी है फूड क्रॉप्स की वो सबसे अधिक इसी राज्य में होती है और उस राज्य का नाम क्या है तो आप बताओगे none other than Punjab. So which is the answer? It is the Punjab. Next important question number 78, Mahuri is a traditional musical instrument belonging to the state of. Mahuri एक पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र है जो किस राज्य से संबंधित है? Is it A Kerala, is it B Arunachal Pradesh, is it C Odisha और is it D Himachal Pradesh? ये बताओ, माहुरी जो कि एक ट्रेडिशनल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो इंडिया के किस स्टेट से रिलेटेड है, किस स्टेट से संबंधित है, ये पूछा गया है आपसे। किसके बारे में? माहुरी के बारे में। Please go for the answer, all of you please reply to me. Mahuri is a traditional, okay, you are from Odisha, very good. तो आपको पता होना चाहिए जो लोग उड़ीसा से हैं तो ऐसा नहीं है कि उसके लिए उड़ीसा से होना जरूरी है, but the answer is quite obvious now, it will be C option, that is the Odisha. Mahuri is a traditional musical instrument. We are now left with the 30 questions. Next important question is that कि World Ozone Day is celebrated every year on which date of September? जो विश्व ओजोन दिवस है वो प्रत्येक वर्ष कितने सितंबर को मनाया जाता है? 8, 6, 12, 16। Which of the following date, which of the following date is basically celebrated every year as the World Ozone Day? World Ozone Day के रूप में हम किस डेट को सेलिब्रेट करते हैं? This is the question for you. Please all of you reply to me very quickly. हाँ जी, सभी लोग फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर करो। वर्ल्ड ओजोन डे, हाँ जी फटाफट।
क्या बताओगे आप यहां पे? This is the 16 September. D is the correct answer, 71। अगला सवाल यह है यहां पे, which of the following territories was the first to be a part of India after independence? Very good question है ये, इसको ध्यान रखना है। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र स्वतंत्रता के बाद भारत का पहला हिस्सा था। Which of the following territories was the first to be a part of India after independence? Is it A Goa, is it B Puducherry, is it C Dadra and Nagar Haveli और is it D Sikkim? Please tell me. After independence बताना है आपको कि कौन सा स्टेट जो है इसमें से इंडिपेंडेंस के बाद भारत का पहला, कौन सा स्टेट नहीं, कौन सा टेरिटरी, कौन सा क्षेत्र स्वतंत्रता के बाद भारत का पहला हिस्सा बना था, यह सवाल पूछा गया है आपसे। ये बताइए आप लोग क्या होगा इसका आंसर? कोई आइडिया है इसके बारे में आप लोगों को? Please tell me about this. हाँ जी, क्या होगा? It's not Goa, it's not Puducherry, it's not Sikkim, but this is Dadra and Nagar Haveli. क्या हो जाएगा? दादरा एंड नगर हवेली, ठीक है ना। आपको रुकना नहीं है और आपको थकना नहीं है, बस सेशन को शेयर और लाइक करते चलिए। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आपका यहां पे, which Indian personality was given the knighthood by the British monarch but he returned it after the Jallianwala Bagh massacre? किस भारतीय व्यक्तित्व को ब्रिटिश राजा द्वारा नाइटहुड की उपाधि दी गई थी लेकिन उन्होंने जलियांवाला नरसंहार के बाद इसे वापस कर दिया था? Is it Rabindranath Tagore, is it Aurobindo Ghosh, is it Gopal Krishna Gokhale और इज इट मोतीलाल नेहरू? इससे आसान सवाल तो मॉडर्न हिस्ट्री में कुछ नहीं हो सकता कि किसने अपने नाइटहुड की जो उपाधि है वो जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद, जो कि 13 अप्रैल 1919 को हुआ, उसके बाद वापस कर दी थी। और जनरल डायर की जो करतूतें थी वो दुनिया के सामने जगजाहिर हुआ। ये अलग बात है कि जो हंटर कमीशन है उसने उसको पूरी तरीके से बेबाक बना दिया था। तो आप क्या बताओगे? It's the Gurudev Rabindranath Tagore. हमारे मोदी जी भी आजकल इन्हीं के अटायर में घूम रहे हैं क्योंकि बंगाल जीतना है उनको, ठीक है ना, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। चलिए अगला सवाल यह है कि in which state is the Ponung folk dance practice. जो पोंग लोक है, इसको पोंग भी बोलते हैं, कहीं कहीं पे पोनुंग भी प्रोनाउंस किया जाता है। जो पोंग फोक डांस है वो किस राज्य में प्रचलित है? Is it A Sikkim, is it B Arunachal, is it C Manipur और is it D Assam? Pong लोक नृत्य जो है ये किस राज्य में प्रचलित है? पोंग, ये पूछा गया है आपसे। हाँ जी बच्चों, एक बार फटाफट रिप्लाई हो जाए सब लोगों के द्वारा। पोंग फोक डांस किस स्टेट में प्रैक्टिस किया जाता है? Is it Sikkim, Arunachal, Manipur या Assam? Please go for the reply, please go for the answer. और रिप्लाई आना चाहिए, जितने भी लोग लाइव हैं बेटा प्लीज आप लोग इसको रिप्लाई करते रहिए, ये जरूरी है आपके लिए। आपका आंसर क्या हो जाएगा यहां पे? It's the B option, that is Arunachal Pradesh. It is the B option, that is Arunachal Pradesh. अगला सवाल है, कि द सोलर एक्लिप्स अकर्स, ठीक है ना, सूर्य ग्रहण कब होता है? इसके लिए ऑप्शंस पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये बहुत आसान सवाल है कि सोलर एक्लिप्स यानी कि सूर्य ग्रहण किस कंडीशन में होगा। जब सूर्य जो है वो चंद्रमा और पृथ्वी के बीच में आएगा, जब चंद्रमा सूर्य से बहुत दूर चला जाएगा, जब कोई क्षुद्र ग्रह यानी कि जो एस्टेरॉयड है वो सन और मून के बीच में आ जाए, या जब मून जो है वो अर्थ और सन के बीच में आएगा। क्या होगा इसका आंसर? भाई बहुत लोग ए भी आंसर कर रहे हैं, इसका मतलब आपको अभी तक सूर्य ग्रहण के बारे में पता नहीं है। और जब भी सूर्य ग्रहण लगता है तो सूर्य का जो सबसे बाहरी परत जिसको हम कोरोना कहते हैं केवल वो दिखाई देती है। तो यह सवाल भी कई बार आया है कि सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य का वो कौन सा भाग है, कौन सा हिस्सा है जिसको हम अपनी खुली आंखों से देख सकते हैं, तो वो कोरोना होगा। और कोरोना तो सबने देखा है भाई, इस साल तो भाई बिना सूर्य ग्रहण लगे लोगों को कोरोना दिखाई दी है। तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है, उसको आपको ध्यान। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सवाल ये है हमारा seventy six, which of the following styles of painting belongs to the Maharashtra. ये पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी चित्रकला शैली महाराष्ट्र की है, कौन सी चित्रकला शैली महाराष्ट्र की है? Is it Madhubani painting, is it Kalam, is it miniature या लघु, या इज इट इज वारली? ये पूछा गया है आपसे। सवाल ये पूछा गया है कि महाराष्ट्र की चित्रकला शैली इनमें से कौन सी है, ठीक है ना। This is the question, Madhubani, Kalam, miniature या Warli. Please go for the answer. हाँ जी, फटाफट रिप्लाई करो सभी लोग। देखो चार लेयर होते हैं, सबसे नीचे कोर होता है, फिर फोटोस्फीयर है, फिर क्रोमोस्फीयर है, सबसे बाहर कोरोना है। आप क्या बताओगे? It's the Warli. Madhubani जो है ये फेमस है कहां से, तो आप बताओगे बिहार। और वहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र है मिथिला, ठीक है ना, मिथिला जो सीता की नगरी है, वहीं से ये फेमस पेंटिंग है। और वर्ली कहां पे है? महाराष्ट्र में। In which city are the summer Olympics games 2024 to be held? ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 जो है ये किस शहर में आयोजित किया जाना है? बीजिंग चाइना, पेरिस में, लॉस एंजलिस या फिर लंदन। 2024 का जो समर ओलंपिक्स है वो कहां पे शेड्यूल्ड है? This is the question for you. The 2024 summer Olympics are will be held in which of the following place? Beijing, Paris, Los Angeles और is it the London? Please go for the reply. Summer Olympics 2024 कहां पे होने वाला है? सभी लोग रिप्लाई कीजिए इसको, सभी लोग इसको फटाफट आंसर कीजिए। क्या बताओगे आप इसका answer? It's the B option, that is the Paris, the summer Olympic games 2024। अगला सवाल यह है, the power to enquire into and decide all doubts and disputes arising out of the election of the president is vested in the, यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव में उत्पन्न होने वाली सभी समस्याओं और विवादों की जांच तथा निर्णय लेने की शक्ति इसमें किसके पास दी गई है? यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित किसी भी विवाद को कौन सुलझाएगा? Supreme court, Lokpal, chairman of the Rajya Sabha या फिर दिल्ली का उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय, ठीक है ना। Which of the following authorities have been vested with the power or has been given the power to resolve the disputes related to the elections of the President of India? Please go for the reply. ये क्वेश्चन कई बार आया है एग्जाम्स में, मल्टीपल टाइम्स रिपीट हुई है ये क्वेश्चन, इसलिए इस क्वेश्चन को यहां पे रखा गया है। Objective is behind is this one. तो आप क्या बताओगे? इट्स द सुप्रीम कोर्ट, यानी कि आपका उच्चतम न्यायालय। अगला सवाल, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि in which state is the Madai festival celebrate? मड़ई त्योहार, जो मड़ई त्योहार है या मड़ई फेस्टिवल है, वो किस राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है? झारखंड, जम्मू कश्मीर, उड़ीसा या छत्तीसगढ़, ठीक है ना। ये बताना आपको, मरई फेस्टिवल जो है, मरई फेस्टिवल जो है वो कौन से स्टेट में सेलिब्रेट की जाती है, ये पूछा गया है आपसे। Please go for the answer. Jharkhand, Jammu Kashmir, Orissa या छत्तीसगढ़। 21 क्वेश्चंस और हैं, बहुत जल्द हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिए, 15 मिनट में मैं खींच दूंगा, बस आप पेशेंस के साथ रहिए ताकि एक बार वो क्वेश्चन आपकी आंखों के सामने से गुजर जाए, ताकि वो एग्जाम में अगर आती है तो आपके लिए बहुत प्रॉफिटेबल होगा ये। तो आप क्या बताओगे मरई फेस्टिवल कहां का हो जाएगा? तो आप बताएंगे छत्तीसगढ़ का। D is the correct answer. अगला सवाल यह है कि what is the maximum number of starred questions for oral answers admitted for discussion on a particular day in the Lok Sabha. Lok Sabha में किसी विशेष दिन पर चर्चा के लिए जो मौखिक उत्तर के लिए तारांकित प्रश्नों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? याद रखना दो तरह के प्रश्न होते हैं, स्टार्ड और unstarred. Unstarred questions are to be answered in the written form और स्टार्ड क्वेश्चंस को आपको ओरली क्या करना होगा, आंसर होगा। उसके बाद सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस फॉलो होते हैं जिसको भी आपको 10 दिन के प्रायर नोटिस के साथ आंसर करने की इजाजत होती है। तो यहां पे सवाल पूछा गया है कि आपको यह पूछा गया है कि लोकसभा में किसी विशेष दिन पर चर्चा के लिए मौखिक उत्तर के लिए जो maximum number of starred questions हैं उसकी संख्या कितनी होगी। अब बहुत लोगों को कंफ्यूजन है इस बात को लेकर के, ठीक है ना। तो कुछ लोग 15 भी बता रहे हैं, कुछ लोग 20 भी बता रहे हैं, कुछ 12 बता रहे हैं, कुछ 10 बता रहे हैं। आपको क्या लगता है कि कितना आंसर होना चाहिए इसमें, ठीक है ना, प्लीज बताइए आप लोग। तो आप बताओगे यहां पे कितनी हो जाएगी, it's the 20, 20, maximum 20। Which among the following is not one of the three parallel ranges of Himalayas in its longitudinal extent? निम्न में से कौन हिमालय की तीन समानांतर श्रेणियों में से एक नहीं है? समानांतर श्रेणियों में से इनमें से कौन सा एक श्रेणी नहीं है हिमालय का? हिमाचल, हिमशिखा, हिमाद्री या शिवालिक, ये बताओ।
हिमाचल, हिमशिखा, हिमाद्री या Shivalik. Please go for the answer. कौन सी समानांतर श्रेणियों में से एक नहीं है? हिमालय की समानांतर श्रेणियों में से कौन सी एक नहीं है? आप बता दूं मैं कि सबसे ऊपर होती है क्या, तो आप बताओगे हिमाद्री। हिमाद्री के नीचे क्या हो जाएगा? तो हिमाचल। और हिमाचल के नीचे क्या हो जाएगी? तो आप क्या बताओगे? It's the Shivalik. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Himshikha. B is the correct answer. Himshikha नहीं है। अगला सवाल यह है, to which state does the Bagh style of textiles art painting belong? ठीक है ना, जो वस्त्र छपाई कला है, जिसको जो कारीगरी का एक पार्ट है बाघ शैली में, वो किस राज्य से संबंधित है? यानी कि जो बाघ शैली वस्त्रकला की छपाई है या वस्त्रकला की जो कारीगरी है बाघ शैली, वो किस राज्य का है? गुजरात, राजस्थान, तेलंगाना या मध्य प्रदेश? गुजरात, राजस्थान, तेलंगाना या मध्य प्रदेश। बाघ शैली इनमें से किस राज्य से संबंधित है, यह सवाल आपसे पूछा गया है। Please go for the answer everybody. हाँ जी, गुजरात, राजस्थान, तेलंगाना या मध्य प्रदेश, बाघ शैली इसमें से किस राज्य से संबंधित है, यह सवाल पूछा गया है आपसे। आप क्या बताओगे यहां पे? It's the Madhya Pradesh. क्या होगा? Madhya Pradesh. D is the correct answer. अगला सवाल यह है, स्वेटिंग और perspiration is nature's way of which thing? पसीना आना या जो पर्सपिरेशन है वो इनमें से किस चीज का प्राकृतिक, प्राकृतिक तरीका है? Lowering the internal temperature of the body, releasing excess salt from the body, warding off harmful insects through the bad odour of the sweat और releasing excess water from the body. क्या लगता है आपको कि पर्सपिरेशन में बेसिकली कौन सी इवेंट होती है हमारे बॉडी से जब वाटर लॉस होता है, तो इसमें हम किस चीज को यहां पे इंक्लूड कर सकते हैं? Is it the lowering the internal temperature of the body, releasing the excess salt from the body, warding off harmful insects through the bad odor of the sweat और releasing excess water from the body? देखो, जब बुखार लगती है, जब फीवर होता है, तो आपने देखा होगा कि हम उस पर बर्फ की पट्टियां डालते हैं और बर्फ की पट्टियों के द्वारा हम उस पसीनों को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो lowering the internal temperature of the body इसका क्या हो जाएगा? एग्जैक्ट और सबसे करेक्ट आंसर होगा, इसको ध्यान रखना है। अगला सवाल यह है कि as per the 2011 census, Hindi has retained its position as a predominant language spoken by about how much of the population? 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदी ने जनसंख्या के लगभग कितने प्रतिशत, कितने लोगों द्वारा बोले जाने वाली प्रमुख भाषा के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है? यह सवाल भी मल्टीपल टाइम्स आए हैं, इस सवाल का आंसर मुझे चाहिए आप लोगों से। Please go for the reply. What is the answer for it? 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदी ने जनसंख्या के लगभग कितने लोगों के द्वारा बोले जाने वाली प्रमुख भाषा के रूप में अपना जो स्थान है, अपना जो पोजीशन है, वो क्या रखा है? बरकरार रखा है। हम्म, ये बताओ आप लोग क्या होगा इसका आंसर, क्या बताओगे आप लोग? 0.4363, 0.4363, A is the correct answer. अगला सवाल ये है, home to the snow leopard the Hemis National Park is located in which state? Him तेंदुओं का निवास स्थल हेमिस नेशनल पार्क इनमें से कहां पे स्थित है? That is called the snow leopard. The Hemis National Park famous है स्नो लेपर्ड के लिए। ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है? हिमाचल, अरुणाचल, लद्दाख या लक्षद्वीप? हिमाचल, अरुणाचल, लद्दाख या लक्षद्वीप?
335। 350 होने वाला है सर।
चलो, हेमिस नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया है, जो स्नो लेपर्ड है हेमिस नेशनल पार्क, ये आपको बता, बता रहा है कि ये कहां पे लोकेटेड है। Please tell me about this. Himachal Pradesh, Arunachal Pradesh, Ladakh या Lakshadweep. We are 335 live right now. Make it 350 at least and please do share the session with your friends. Come on guys, just don't lose your temperament. Have the patience. We are just 15 questions away to finish off this session. So please bear the patience with me. Come on guys, what will be the answer? Hemis National Park, this will be Ladakh. एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं मैं आपको, जहां भी आप ला वर्ड देखो तो इसका मतलब क्या होता है पता है आपको? इसका मतलब होता है पास, ठीक है ना। और जो ढाक वर्ड है इसका मतलब क्या होता है? मेनी। तो लद्दाख का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? It's the city of many passes, कई स्थानों का दर्रा। जैसे मैंने बोला जोजिला, मैंने बोला बारालाचला, मैंने यहां पे बोला मान लिया जाए कि जेलेपला, तो जहां भी ला वर्ड आएगा बेटा तो ला एक तिब्बती भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है दर्रा यानी कि पास। और पास क्या है? It's a narrow path between the two mountains, ठीक है ना। C is the correct answer. Next one, during whose rule did the Moroccan traveller Ibn Battuta visited India in the fourteen century? वो सुना होगा ना सॉन्ग आपने, इब्न बतूता, वो जूता वाला जो गाना है, डोंट रिमेंबर दैट। तो आपको पूछना गया है कि मरक्कन ट्रेवलर जो इब्न बतूता है इसका भारत आगमन 14वीं शताब्दी में किस शासन के समय में हुआ, शासन, शासक के समय में हुआ था? Is it Alauddin Khalji, is it Muhammad bin Tughlaq, is it Jalaluddin Khalji और इज इट फिरोज शाह तुगलक? फटाफट बताओ, इब्न बतूता जो मरक्को ट्रेवलर है वो किस शासक के शासनकाल में भारत पर आया था? ठीक है ना, please tell me about this, ठीक है ना। तब क्या बताओगे? It's the MBT, it's the Muhammad bin Tughlaq, ठीक है बेटा, याद रखना आप इसका मोहम्मद बिन तुगलक होगा एमपीटी। सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा सुल्तान पूरे दिल्ली सल्तनत में, लेकिन उसके कुछ जो पांच इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजीज थे उस कारण से बर्बाद हो गया। और दिल्ली सल्तनत के पतन में सबसे बड़ा योगदान जो था वो मोहम्मद बिन तुगलक का था, जिसके पांच डिसीजंस ने पूरे सल्तनत को क्या कर दिया। तो आप क्या बताओगे? हाँ, आइडियलिस्ट फूल कहते हैं उसको, या फिर हम कहते हैं वाइजेस्ट फूल भी कहा जाता है, पागल बादशाह कहा जाता है उसे, बहुत सारे नाम है उसके। चलिए अगला सवाल, Who has become the India's first women IPS officer to successfully complete the South Pole expedition?
दक्षिणी ध्रुव अभियान को सफलतापूर्वक पूरा करने वाली भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन बन गई है? Is it Malavath Purna, is it Chanda Gayen, is it Kalpana Das और is it Aparna Kumar? Please reply to me, please go for the answer and please respond to me very quickly. सभी लोग फटाफट इसको आंसर कीजिए। हाँ जी बच्चों, come on, reply to me. सबसे पहले साउथ पोल के एक्सपेडिशन को किसने पूरा किया था यहां पे? तो आप क्या बताओगे? It's the Aparna Kumar. Is that clear to all of you? Well done guys, let's move to the question number 88. We are 12 question down from completing this particular session. In which state is the archaeological site of Surkotada situated? ठीक है ना, सुरकोटडा का पुरातात्विक स्थल किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, गुजरात, राजस्थान या हरियाणा? You have to tell me the location of Surkotada, which is one of the archaeological site in India. This is situated in which of the following state? Is it Karnataka, Gujarat, Rajasthan, Haryana? एक हिंट है, यहीं पे इंडिया का पहला या विश्व का पहला आर्टिफिशियल डॉकयार्ड भी था, जिसको हम लोग जानते हैं किसके नाम से? लोथल के नाम से, ठीक है ना। तो लोथल कहां पे है? गुजरात में। और सुरकोटडा भी कहां पे है आपका? तो आप क्या बताओगे? गुजरात के अंदर। क्लियर है बच्चों? All clear, all done. Let's move to the question number 89. What is Jadugora known for? ये मैंने कल ही पढ़ाया था किसी यूट्यूब सेशन में कि what is Jadugora known for? Is it uranium deposits, is it sandalwood forest, one horn rhinoceros या फिर हैंडलूम इंडस्ट्री? जादूगोड़ा जो है ये इनमें से किस चीज के लिए प्रसिद्ध है या किस चीज के लिए जाना जाता है? जादूगोड़ा, यूरेनियम, चंदन के जंगल, एक सींग वाले गेंडे या फिर हैंडलूम उद्योग के लिए। Come on guys, please go for the answer. बिल्कुल सही कहा आपने, एक हिंट है कि ये छोटा नागपुर प्लेट्यू पे है। छोटा नागपुर प्लेट्यू भारत का खनिज भंडारण का सबसे सर्वाधिक स्थल है। और आपको पता है कि जो जादूगोड़ा ये झारखंड में है और यहां पे आपका क्या है? UCIL, uranium carbide India limited, UCIL, ठीक है ना। जादूगोड़ा यूरेनियम के लिए सबसे अधिक फेमस है। Question number 98, which of the following tribes belongs to Sikkim? इनमें से कौन सी जनजाति सिक्किम से संबंधित है? Is it the Chenchu tribe, is it the Bhutia tribe, is it the Angami और is it the Gonds? Please go for it. आपको बताना है कि इनमें से कौन सी जनजाति सिक्किम से संबंधित है या सिक्किम राज्य से एसोसिएटेड है। Please go for the answer. हाँ जी बच्चों, is it Chenchu, is it Bhutia, is it Angami और is it Gonds? Please go for it. फटाफट रिप्लाई करो, go for the reply, go for the answer.
आपने सुना होगा बहुत बड़े फुटबॉलर है हमारे इंडिया से बाईचुंग भूटिया, ठीक है ना, he belongs to the same tribe, ठीक है ना, और ये कहां से है? सिक्किम से। इसको बहुत अच्छे से आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है ना। इसके बाद आपको ध्यान रखना है, अंगाई जो, अंगामी जो है वो अरुणाचल से हो जाएगा। कोई बता सकता है मुझे चेंचू ट्राइब कहां से है? What about Chenchu tribe? Anyone who can tell me about the Chenchu tribe? कि Chenchu tribe belongs to which of the following state? हाँ जी, चेंचू ट्राइब कहां से है? एक बार रिप्लाई करो सब लोग चेंचू के बारे में। कर्नाटका, तेलंगाना, उड़ीसा, ये जो मेनली आप ध्यान रख सकते हो, इसमें आंध्र प्रदेश को ले सकते हैं हम लोग, लेकिन चेंचू तमिलनाडु में भी है, तेलंगाना में भी है, कर्नाटका में भी है। Ninety first, ten questions down. Every panchayat unless sooner dissolved under any law for the time being in force shall continue for how many years from the date of appointment from its first meeting and no longer. प्रत्येक पंचायत जब तक कि किसी कानून के तहत जल्द ही भंग ना हो जाए, वह अपनी पहली बैठक के लिए नियुक्त तिथि कितने वर्ष तक संचालित रहेगी और इस अवधि के बारे, इस अवधि के बाद संचालित नहीं होगी। यानी कि टेन्योर कितना रखा गया है पंचायती राज संस्थानों का या पंचायत के गठन का किसी भी विलेज में, ठीक है ना, जब उसके गठन से लेकर के जो उसकी अंतिम समय सीमा होगी, ठीक है ना, वो कब तक की, कितने वर्ष की होगी, ये पूछा गया है। तीन वर्ष, पांच वर्ष, एक वर्ष या दो वर्ष। Three five one two, three five one two, please go for the answer. जैसे लोकसभा का अधिकतम समय सीमा पांच साल होता है, ठीक है, राज्यसभा परमानेंट हाउस है, ठीक है ना, और उसी प्रकार से आपको ध्यान रखना है कि भाई पंचायत राज के बारे में पूछा गया है कि इसकी मैक्सिमम टाइम पीरियड जो है वो कब तक वैलिड होगी, जिससे पहले उसको हम भंग कर भी सकते हैं कि उससे बियॉन्ड ये नहीं जा सकती है। तो आप क्या बताओगे? It's the five years. How much? It's the five years. Exactly, very good. तो एक बार बच्चों शेयर कर दो सेशन को फटाफट। We are running right now at the 375, please make it 400 for today, ठीक है ना। It's a request to you all, please do like the do please do like the session and do share the session with all your friends. Make it 400 for today. चलो next important question, who use the pseudonym Bhanu Singh, ठीक है ना, उपनाम भानु सिंह का प्रयोग इसमें से किस लेखक के द्वारा किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर, सुनील गंगोपाध्याय, माइकल मधुसूदन दत्त या बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। इसको बताओ आप, ठीक है ना। एक बार 400 प्लस लाइव कर दो बच्चों, और ये तभी पॉसिबल है जब आपका सपोर्ट होगा, और वो तब होगा जब आप इस सेशन को उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिनको अभी तक आपने शेयर नहीं किया है। प्लीज do it, ठीक है ना। तो आपको बताना है who use the pseudonym Bhanu Singh, या भानु सिंह स्यूडोनिम को उपयोग किसके द्वारा किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर, सुनील गंगोपाध्याय, माइकल मधुसूदन दत्त या बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। आप क्या बताओगे? It's the Rabindranath Tagore. All clear, all done. Now let's move to the question number 93rd.
Which among the following regarding the GST is not correct? आपने जीएसटी के बारे में बहुत शोरगुल सुना है, उससे रिलेटेड चार स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला यह कहा गया है कि centre holds 100% stake in GST network, यानी कि केंद्र की जीएसटी में 100% हिस्सेदारी है। GST network was formed under companies act, GST network का गठन कंपनी अधिनियम के तहत किया गया था। The hundred amendment introduce the GST in the country, सौवें संशोधन ने देश में जीएसटी लागू किया। और GST council is a statutory body, GST परिषद एक वैधानिक निकाय है। क्या होगा इसका सही आंसर कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट, ठीक है ना, करेक्ट है related to the GST. GST के संदर्भ में कौन सा कथन यहां पर सही लग रहा है आपको, यह सवाल पूछा गया है आप लोगों से। Please go for the answer. GST के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है तो आप क्या बताओगे? आपको बता दूं मैं कि इसका आंसर डी नहीं होगा, मैंने तो ऐसा टिक किया है, ये आंसर नहीं बताया, इसका आंसर क्या हो जाएगा? It's the B option. GST network का जो निर्माण किया गया है वो कंपनीज एक्ट की तरह की गई है और इसको लाया गया था हंड्रेड फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, और ये एक नॉन स्टैचुरी और नॉन कॉन्स्टिट्यूशन, ये एक नॉन स्टैचुरी बॉडी है। ये क्या है? नॉन स्टैचुरी है, ये ध्यान रखना है आपको। अगला सवाल 94, which of the following activities also referred as gold collar profession. क्या बढ़िया क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस गतिविधि को गोल्ड कॉलर पेशों के रूप में लाया जाता है। गोल्ड कॉलर प्रोफेशन कौन सा है? Which is the gold collar profession? Secondary sector, primary sector, quaternary sector या फिर क्विनरी सेक्टर। इसमें से गोल्ड कॉलर प्रोफेशन क्या है? कोई बता सकता है मुझे कि which of the following is the gold collar profession? Please go for the reply, please go for the answer and please tell me about this. हाँ जी, फटाफट, गोल्ड कॉलर प्रोफेशन इसमें क्या आएगा? देखो, जो इंजीनियर्स होते हैं, जो डॉक्टर्स होते हैं, जो चार्टर अकाउंटेंट होते हैं, जो आर्किटेक्ट्स होते हैं, इसको रखा जाता है किसमें? तो आप बताओगे गोल्ड कॉलर प्रोफेशन में, ठीक है ना। और उस गोल्ड कॉलर प्रोफेशन के अंदर यानी कि जो नॉलेज बेस्ड होगी, तो नॉलेज बेस्ड का क्या एग्जाम्पल हो जाएगा? क्वाटरनरी सेक्टर, यानी कि C will be the correct answer, जो नॉलेज बेस्ड होगी। अगला सवाल यह है यहां पे कि twin paradox is associated with which of the following. Twin, twin paradox का संबंध इसमें किसके साथ है? Quantum mechanics, hydrodynamics, the theory of relativity और द पार्टिकल फिजिक्स। ये बताना है आपको कि जो ट्विन पैराडॉक्स है इसका संबंध इनमें से किसके साथ रखा गया है। Twin paradox, please go for the answer. हाँ जी, ट्विन पैराडॉक्स का संबंध किसके साथ रखा गया है? तो आप क्या बताओगे? द थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के साथ, ठीक है ना, सापेक्षतात्मक सिद्धांत के साथ।
96, under which article of the Constitution of India can the president promulgate an ordinance? Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश ला सकता है? अध्यादेश यानी कि power to make the ordinances by the president is under the which article of the Indian Constitution? Please go for the answer. Is it 168? Is it 123? Is it 101? और is it 75? हाँ जी, रिप्लाई करो सभी लोग। Power to make the ordinances, अध्यादेश लागू करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत दिया गया है भारत के राष्ट्रपति को? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? It's the article 123। और वहीं पे आर्टिकल 213 ये अधिकार किसको देता है? तो आप बताओगे राज्य के राज्यपाल को। 213 में राज्यपाल और 123 में राष्ट्रपति। अगला सवाल, the famous mathematician Srinivasa Ramanujan was born in which of the following place? ठीक है ना, प्रसिद्ध गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन का जन्म इनमें से कहां पे हुआ था? इरोड, कुंभकोणम, मद्रास जो कि आज चेन्नई है, या फिर नमक्कल। ठीक है ना, ग्रेट मैथमेटिशियन श्रीनिवास रामानुजन का जन्म जो है ये इनमें से किस स्थान पे हुआ था ये बताना है आपको। इरोड में हुआ था, कुंभकोणम में हुआ था, मद्रास में हुआ था, या फिर नमक्कल में हुआ था। तो आप क्या बताओगे? It's the Kumbakonam. B is the correct. Sorry, I am so sorry, really sorry, really sorry guys, I have marked it wrong. It will be A option. Erode होगा बेटा, क्या होगा? एरोड होगा। It's the A option, not the B option. It's the A option. Erode में ध्यान रखना है कि महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन का जन्म हुआ था। अगला सवाल है, at the location of which city in Assam the river Brahmaputra goes south bound breaking away from its westward course and enters into Bangladesh. Assam के किस शहर के स्थान पर ब्रह्मपुत्र नदी अपने पश्चिम की ओर से दक्षिण की ओर जाती है और बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है? असम के किस शहर के स्थान पर ब्रह्मपुत्र नदी अपने पश्चिम की ओर से दक्षिण की ओर जाती है और बांग्लादेश में प्रवेश, प्रवेश कर जाती है? तेजपुर, बारपेटा, धुबरी या बोंगाई गांव। और यही ब्रह्मपुत्र जब बांग्लादेश में जाएगी तो इसको हम क्या बोलेंगे? जमुना कहेंगे। और ये जमुना मिलती है गंगा यानी कि पद्मा के साथ, बनाती है शारदा और गिरती है किस नाम से? मेघना। बिल्कुल सही कहा आपने, it's the Dhubri. Question number 99, which among the following is the place of confluence of Alaknanda and Mandakini? पांच प्रयाग बनते हैं उत्तर काशी उत्तराखंड में, जिसमें सबसे ऊपर है विष्णु, फिर है नंद, फिर है कर्ण, फिर है रुद्र और फिर है देव। अब पूछा गया है कि जो अलकनंदा और मंदाकिनी है इनका जो संगम है वो कहां पर होगा? विष्णु प्रयाग में, रुद्र प्रयाग में, देव प्रयाग में या फिर नंद प्रयाग में? अलकनंदा और मंदाकिनी, अलकनंदा और मंदाकिनी, इनका संगम जो है वो कहां पर होगा मेरे बच्चों, ये बताओ आप लोग, ठीक है ना, ये पूछा गया है।
देखो देवप्रयाग में क्या जुड़ती है? तो भागीरथी, ठीक है ना। नंद प्रयाग में नंदीकनी, विष्णु प्रयाग में धौली गंगा, तो बच गया क्या? Rudraprayag. B will be the answer. We are on to the nine question number 100। Which of the following is not an official language of the United Nations? इनमें से कौन सा संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है? Which of the following is not an official language of the, which one you can say United Nations? United Nations की आधिकारिक भाषा इसमें से कौन सी नहीं है, यह पूछा गया है आप लोगों से, ठीक है ना। प्लीज टेल मी कौन सा ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है यूनाइटेड नेशंस का। बच्चों एक बार लाइक को 500 तक पहुंचा दो प्लीज आप लोग, ठीक है ना, प्लीज डू इट। जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है सेशन को, इसको फटाफट लाइक करो आप लोग, और सेशन को इतना बेहतरीन बनाने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? जापानीज। ये ध्यान रखना है, जापानीज जो है ये ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है किस चीज की? यूनाइटेड नेशंस की। अभी आप लोग ग्यारह बजे, ग्यारह बजे से 100 most expected question on English grammar तो आप अटेंड कर सकते हो ऑनलाइन बेंचर्स के डिफेंस चैनल पे, जिसको अमित सर ले रहे हैं। आप लोग इस सेशन के तुरंत बाद वहां लाइव हो सकते हो। और साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि भाई 2020 का जो पूरा करंट अफेयर है IB ACIO के लिए फरवरी 2020 से जनवरी 2021 का, ये आज शाम 5:30 बजे दिखाया जाएगा। किसके द्वारा? तो आप बताओगे कासिफ सर के द्वारा। ये सेशन लेंगे आज शाम 5:30 बजे। इस सेशन पे भी आप लोग सबों को आना है और इसी तरीके से ऑनलाइन बेंचर्स को फेमस करना है सब जगह पे, ठीक है ना। तो आप लोग फॉलो कर सकते हैं हमें यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे। Love you all and thank you so much for making this, making this session a huge success, and it was not possible without your support. Thank from the core of my heart. Thank you so much guys. Love you all. Bye bye. Take care and just enjoy your Valentine week. Thank you so much. I don't know which day is, which day is today, but I can only say you that. ठीक है ना। चलिए मुलाकात होगी फिर दोबारा अगले सेशन में, संडे को 11 बजे मैं ज्योग्राफी का यही सेशन लेकर के आऊंगा आपके बीच में, ठीक है ना। Thank you so much, bye bye and take care. Thanks a lot.